Welcome to study 24 Udaipur. इस वीडियो में हम apkiran ke maap measures of Dispersion से संबंधित जो न्यूमेरिकल क्वेश्चन है आपके, उसको आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। देखिए, मुख्य रूप से अगर आप देखो तो जो apkiran ke maap हैं, ठीक है, वो कौन कौन से आपके, सबसे पहले हम पढ़ेंगे क्वार्टाइल डेविएशन, ठीक है, चतुर्थक विचलन। दूसरा आपका हो जाएगा Mean Deviation, माध्य विचलन, और तीसरा हम पढ़ेंगे Standard Deviation, प्रमाप विचलन या मानक विचलन कहा जाता है, ठीक है। फर्स्ट आपका कौन सा है, चतुर्थक विचलन, दूसरा माध्य विचलन और तीसरा प्रमाप विचलन या जिसको हम कहते हैं मानक विचलन। और साथ ही साथ में आपको रेंज, विस्तार क्या होता है उसको भी इसी वीडियो में साथ साथ में आपको मैं बता दूंगा, ठीक है। विस्तार भी आपका एक तरह से क्या है, अपकिरण के माप के अंतर्गत ही आता है, measures of Dispersion में आता है। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं क्वार्टाइल डेविएशन, चतुर्थक विचलन की। देखिए, चतुर्थक विचलन जो होता है उसकी डेफिनेशन की अगर हम बात करें तो एक तरह से क्या होता है कि किसी भी श्रेणी में जो तीसरा चतुर्थक होता है, जिसको आप क्या बोलते हो, Q3, और एक होता है प्रथम चतुर्थक जिसको हम क्या कहते हैं, Q1, और दूसरा जो आपका चतुर्थक होता है, क्वार्टाइल होता है, वो कौन सा होता है, Q2 होता है, जो आपका मीडियन के इक्वल होता है, ठीक है। कोई भी श्रेणी होती है, जैसे हमारे पास में सीरीज है, इसको अगर हम क्या करें, चार इक्वल पार्ट में डिवाइड करें, वो आपका क्या होता है, चतुर्थक होता है, क्वार्टाइल होता है, ठीक है। क्वार्टाइल क्या होता है, जो वैल्यू किसी सीरीज को, किसी श्रेणी को चार इक्वल पार्ट में डिवाइड करती है। ये हमारे पास में सीरीज है, इसको हमने चार पार्ट में डिवाइड कर दिया, ये आपका पहला पार्ट हो गया, इसको आप क्या बोलोगे, Q1, इसको हम क्या बोलेंगे, Q2 कहेंगे, ये आपका क्या हो जाएगा, Q3 हो जाएगा। तो क्वार्टाइल जो होते हैं किसी सीरीज में कितने होंगे, तीन होंगे। मतलब जितने भी भागों में हम किसी श्रेणी को विभाजित करेंगे उसका जो मूल्य होगा उससे कम होता है। जैसे आप परसेंटाइल की अगर बात करते हो, परसेंटाइल क्या होता है, किसी सीरीज को 100 बराबर भागों में बांटता है, तो सीरीज में परसेंटाइल कितने होंगे, 99 होंगे। डिसाइल दशमक जो श्रेणी को 10 भागों में विभाजित करता है, तो उस श्रेणी में दशमक कितने होंगे, डिसाइल्स कितने होंगे, 9 होंगे, ठीक है। पंचमक क्या होता है, क्वाइंटाइल, जो 5 भागों में बांटता है, तो सीरीज में क्वाइंटाइल्स कितने होंगे, 5 होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम पढ़ रहे हैं चतुर्थक, तो किसी भी श्रेणी में चतुर्थक कितने होंगे, 3 होंगे, ठीक है। किसी श्रेणी को 4 समान भागों में विभाजित करता है वो होता है आपका क्वार्टाइल होता है, ठीक है। तो ये जो आपका Q3 है, जो सबसे बड़ा चतुर्थक है वो कौन सा होता है, Q3, और सबसे छोटा जो है वो कौन सा होता है, Q1। इन दोनों के अंतर का जो आधा है उसको हम क्या कहते हैं, चतुर्थक विचलन कहते हैं। तो आपका फॉर्मूला क्या बन जाएगा, चतुर्थक विचलन, quartile deviation equal to Q three minus Q one upon two.
इस फॉर्मूले का हम यूज करेंगे और इससे हम क्या करेंगे, चतुर्थक विचलन जो है वो निकालेंगे। अगर आपको पूछा जाए कोफिशिएंट इसका, ठीक है, चतुर्थक विचलन गुणांक क्या होता है, तो उसका जो हमारा फॉर्मूला है वो क्या होगा, Q three minus Q one upon Q three plus Q one. ये जो फॉर्मूला है वो किसका है, इसके गुणांक का, कोफिशिएंट का। अगर कोफिशिएंट पूछा जाए तो फॉर्मूला क्या होगा, Q three minus Q one upon Q three plus Q one. और अगर चतुर्थक विचलन पूछा जाए तो चतुर्थक विचलन का जो हमारा फॉर्मूला है वो क्या होगा, Q three minus Q one, Q three minus Q one upon two करोगे, ठीक है। केवल अगर आपको क्वार्टाइल डेविएशन पूछा जाए, चतुर्थक विचलन पूछा जाए, तो उसके लिए हम क्या यूज करेंगे, Q three minus Q one upon two. और उसका गुणांक अगर पूछा जाए, कोफिशिएंट अगर पूछा जाए, तो कोफिशिएंट का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होगा, Q three minus Q one upon Q three plus Q one. अब देखिए इसको आप एक क्वेश्चन के माध्यम से समझिए। हमें यहाँ पे पूछा हुआ है कि चतुर्थक विचलन और उसका गुणांक ज्ञात कीजिए, क्वार्टाइल डेविएशन और इसका कोफिशिएंट। तो देखिए कोई भी क्वेश्चन आपके पास में होता है वो तीन प्रकार से हो सकता है, ठीक है। तीन प्रकार वो कौन कौन से होते हैं, सबसे पहले आपके पास में होती है इंडिविजुअल सीरीज, ठीक है, इंडिविजुअल को आप कहते हो व्यक्तिगत श्रेणी। दूसरा आपका होता है डिस्क्रीट सीरीज जिसको हम कहते हैं खंडित श्रेणी, और तीसरा आपका होता है अखंडित श्रेणी जिसको हम कहते हैं कॉन्टिन्यूस सीरीज, ठीक है। तो तीन प्रकार से आपका क्वेश्चन हो सकता है जो आपको पहचानना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास में अलग अलग स्टूडेंट्स के लंबाई दे रखी है, A B C D E F G, सात स्टूडेंट हैं, उनकी हमको हाइट के डेटा दे रखे हैं, ठीक है। कितने हैं, सेंटीमीटर दे रखे हैं, 138, 140, 150, 165, 150, 170 और 160। अब यहाँ पे आपको क्या कैलकुलेट करना है, चतुर्थक विचलन और उसका गुणांक, क्वार्टाइल डेविएशन और इसका कोफिशिएंट। तो सबसे पहले देखिए इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, एक तो आपको जरूरत पड़ेगी Q1 की, तो सबसे पहले हम क्या निकालेंगे, Q1 निकालेंगे। दूसरा हमको किसकी जरूरत पड़ेगी, Q3 की, तो फिर हम क्या कैलकुलेट करेंगे, Q3 calculate करेंगे, ठीक है। सबसे पहले आपको Q1 और Q3 ये दोनों कैलकुलेट करना पड़ेगा। अब देखिए हमारे पास में जो क्वेश्चन दे रखा है तो सबसे पहले इसको आपको क्या करना पड़ेगा, इसको आपको अरेंज करना पड़ेगा, असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में इसको आप अरेंज कर लीजिए, ठीक है। छोटे से बड़े या बड़े से छोटे के रूप में जो आपके पास में वैल्यू है उसको आप एक बार लिख दीजिए, ठीक है। तो हमने लिख दिया, सबसे पहले आपका 138 आ जाएगा, फिर 140 आ जाएगा, 150 आ जाएगा, फिर 150 आ जाएगा, दो बार था इसलिए दोनों बार लिखना है, फिर 160 आ जाएगा, फिर 165 और फिर 170। अब देखो Q1 और Q3 को कैलकुलेट करने का जो तरीका आपने मीडियन पढ़ा था हमने पिछली क्लास में, तो उसके जैसा रहेगा। बस मीडियन क्या होता है, किसी सीरीज को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करता है, इसलिए हमने वहां पे फॉर्मूले में क्या यूज किया था, N plus one upon two. लेकिन जो क्वार्टाइल है, चतुर्थक है, वो चार भागों में विभाजित करता है, इसलिए हमारा फॉर्मूला क्या हो जाएगा, n plus one upon four. तो Q1 calculate करने का जो हम फॉर्मूला यूज करेंगे वो आपका क्या हो जाएगा, Q1 equal to n plus one upon four. अब n यहाँ पे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने हैं, सेवन है, तो n की जगह आप क्या लिखोगे, seven plus one upon four आपके फॉर्मूले में ही है। Seven plus one upon four करने पर कितना आएगा, टू आएगा। ठीक है, सेकंड आइटम, तो सेकंड आइटम की वैल्यू आपकी कितनी है, 140। तो Q1 आपका क्या हो जाएगा, 140। क्लियर हो गया Q1 किस तरीके से कैलकुलेट करना है, n plus one upon four ये फॉर्मूला यूज करना है। n आपका यहाँ पे कितना था, सेवन, तो seven plus one upon four किया, टू आ गया है। और सेकंड आइटम की जो वैल्यू है वो आपकी कितनी है, 140। तो आपका Q1 कितना हो जाएगा, 140 हो जाएगा। इसी तरीके से हम क्या करेंगे, Q3 को भी कैलकुलेट कर लेंगे। और Q3 के लिए जो हम फॉर्मूला यूज करेंगे वो आपका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, Q3 equal to n plus one upon four जो आपका फॉर्मूला था Q1 का, उसको केवल थ्री से मल्टीप्लाई कर देना। ठीक है, यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे। ये जो फॉर्मूला था इसमें अगर आगे आप थ्री से मल्टीप्लाई कर दोगे इसको तो ये क्या बन जाएगा, Q3 का फॉर्मूला बन जाएगा। तो Q3 equal to आपका फॉर्मूला क्या हो गया, three into n plus one upon four. अब देखिए n कितना आपका यहाँ पे सेवन है, तो वैल्यू रखोगे अगर फॉर्मूले में तो क्या हो जाएगा, three into seven plus one upon four. और इसको सोल्व करने पर आपके पास में कितना आ रहा है, सिक्स्थ आइटम। और सिक्स्थ आइटम की जो वैल्यू है आपके पास में कितनी है, 165। इसका मतलब Q3 आपका क्या हो जाएगा, 165 हो जाएगा। Q1 हमने कैलकुलेट किया था वो कितना आया था, 140 आया था, और Q3 आपका कितना आ गया है, 165। तो आपका जो चतुर्थक विचलन है, क्वार्टाइल डेविएशन है, वो आपका क्या हो जाएगा, फॉर्मूला मैंने आपको शुरू में बता दिया। देखिए चतुर्थक विचलन का फॉर्मूला हमारा सब जगह यही रहेगा, Q3 minus Q one upon two. तो Q3 आपका कितना आया है, 165, और Q1 कितना आया है, 140। तो ये हो जाएगा 165 माइनस 140 अपॉन टू। 165 में से 140 को माइनस करेंगे तो हमारे पास में बचेगा 25, और 25 में अगर आप 2 का डिवाइड कर दोगे तो कितना आ जाएगा, 12.5, 12.5। ये आपका क्या है, चतुर्थक विचलन है। अगर इसका गुणांक पूछा जाए, कोफिशिएंट ऑफ quartile deviation, चतुर्थक विचलन गुणांक क्या होगा, तो गुणांक का फॉर्मूला मैंने आपको क्या बताया था, Q three minus Q one upon Q three plus Q one. Q three आपका कितना है, 165, तो 165 माइनस Q1 कितना है, 140, तो ये हो जाएगा 140 अपॉन में क्या आ जाएगा, 165 प्लस 140। अब देखिए 165 में से 140 को माइनस करेंगे कितना आएगा, 25।
और 165 प्लस 140 करोगे तो ये आपका कितना आ जाएगा, 305, ठीक है, 305। अब 25 में 305 का अगर हम डिवाइड करेंगे तो ये आपका आ जाएगा 0.0819, या राउंड फिगर में अगर आप चाहें तो 0.082 भी लिख सकते हैं। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, कोफिशिएंट हो जाएगा, चतुर्थक विचलन गुणांक हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको व्यक्तिगत श्रेणी जो इंडिविजुअल सीरीज है उसमें चतुर्थक विचलन कैलकुलेट करना है। अब देखिए दूसरा जो हम पढ़ेंगे वो आपका कौन सा है, अगर क्वेश्चन हमारे पास में डिस्क्रीट सीरीज में दे रखा हो, ठीक है, डिस्क्रीट सीरीज जो खंडित श्रेणी है उसमें अगर आपके पास में क्वेश्चन दे रखा है, खंडित श्रेणी को आप पहचानोगे कैसे कि उसमें हमारे पास में जो मूल्य दे रखे होंगे जिसको आप कहोगे एक्स कहोगे, और उसके साथ में हमारे पास में क्या होगा, आ, उसकी फ्रीक्वेंसी दे रखी होगी, ठीक है। इसमें हमारे पास में जैसे आकार दे रखा है, ये आपका क्या है एक्स, और साथ में आवृत्ति दे रखी है फ्रीक्वेंसी बारंबारता जिसको आप कहते हो, ये क्या है आपका एफ। तो x और f जब दे रखा हो वैल्यू और उसकी फ्रीक्वेंसी मूल्य और उसकी आवृत्ति जब दे रखी होगी तो उसको हम कहेंगे ये कौन सी श्रेणी है, खंडित श्रेणी है, डिस्क्रीट सीरीज है। तो ये वहां पे लिखा हुआ नहीं आएगा, ये आपको पहचानना पड़ेगा कि ये खंडित श्रेणी है, व्यक्तिगत है या फिर अखंडित है, ठीक है, इंडिविजुअल सीरीज है, डिस्क्रीट सीरीज है या फिर कंटिन्यूअस है, ये आपको पहचानना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए मूल्यों के साथ में उसकी आवृत्ति दे रखी, मतलब यहाँ पे x भी दे रखा है और f भी दे रखा है, इसका मतलब कौन सी श्रेणी है, खंडित श्रेणी है, डिस्क्रीट सीरीज है। तो डिस्क्रीट सीरीज में आपको किस तरीके से करना है उसको हम समझते हैं। अच्छा, यहाँ पे भी एक चीज आपको ध्यान रखनी है कि ये हमारे पास में जो वैल्यू दे रखी है साइज 6, 8, 9, 10, 11, 15, 16, 20 और 25 दे रखा है। तो कभी-कभी ये वैल्यू अगर आपके पास में उसको अरेंज अगर नहीं कर रखा है, ठीक है, क्रम से अगर लिखा हुआ नहीं है तब भी आपको ध्यान रखना है इसको क्रम से जमाना है। देखिए यहाँ पे तो जमा हुआ है, सबसे पहले आपका 6 आ गया, फिर 8 आ गया, फिर 9 है, फिर 10, फिर 11, 15, 16, 20, 25, ये बढ़ते हुए क्रम में है। तो ये जमा हुआ, इसका मतलब इसमें आपको कोई चेंज करने की जरूरत नहीं है। लेकिन माना कि अगर यहाँ पे इस तरीके से आ जाता कि ये जो वैल्यू है, जैसे 8 के बाद में यहाँ लिख देते 10 और यहाँ पे लिख देते 9, ठीक है, फिर 11, 15 इस तरीके से लिखा होता, तो फिर इसको आपको अरेंज करना पड़ेगा। मतलब 9 को आप पहले लिखोगे और 10 को बाद में लिखोगे। अगर 9 के साथ में फ्रीक्वेंसी 21 है तो इन दोनों को आप यहाँ लिख दोगे, और 10 के साथ में अगर फ्रीक्वेंसी 27 है तो इन दोनों को आप क्या करोगे, इधर लिख दोगे, ठीक है। इस तरीके से आपको अरेंज करना पड़ेगा। अब देखिए हमारे पास में यहाँ पे क्या है, एक तो आकार है, ठीक है, साइज दे रखी है आपको, जिसको हम क्या कहेंगे, एक्स कहेंगे। और दूसरा हमारे पास में क्या है, बारंबारता है, फ्रीक्वेंसी है, ठीक है। एक्स हमारे पास में क्या है, six eight nine ten eleven fifteen sixteen twenty twenty five, और फ्रीक्वेंसी क्या है, twenty eight twenty twenty seven, ये हमारे पास में फ्रीक्वेंसी है। तो मैंने आपको बताया था कि जिस तरीके से हम मीडियन कैलकुलेट करते हैं उसी तरीके से Q1 और Q3 को कैलकुलेट करेंगे। तो सबसे पहले हमको कम्युनिटी फ्रीक्वेंसी, संचयी आवृत्ति या संचयी बारंबारता निकालनी पड़ेगी। सबसे पहले आपका आ जाएगा 28 आ जाएगा, फिर 28 में ये 20 प्लस करोगे तो 48 आ जाएगा, फिर 48 में 27 प्लस करेंगे 75 आ जाएगा, 75 में 21 प्लस कीजिए 96, 96 में 22 प्लस कीजिए 118, उसमें 26 प्लस कीजिए 144, 144 में 23 प्लस किया 167, 167 में 24 प्लस किया 191, और 191 में 25 को हमने ऐड किया, प्लस किया तो कितना आ गया 216। और फ्रीक्वेंसी की जो टोटल है वो भी कितनी होगी, 216 होगी। तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा यहाँ पे, कम्युनिटी फ्रीक्वेंसी। जब आपके पास में फ्रीक्वेंसी दे रखी हो ना तो आपको सीएफ निकालना पड़ेगा। अब देखिए Q1 का जो फॉर्मूला है वो तो हमारा वही रहेगा, n plus one upon four. N यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, फ्रीक्वेंसी की जो टोटल होती है वो होगा, तो 216 प्लस वन अपॉन फोर, और 216 प्लस वन अपॉन फोर करने पर कितना आएगा, 54.25 आएगा। ठीक है, अब आपको क्या करना है, अब आपको सीएफ में देखना होगा कि इस 54.25 के ठीक बाद वाली सीएफ कौन सी, इससे ठीक बड़ी, ठीक है, 54 के जस्ट बाद में आपका इसमें से कौन सा होगा, 75, और ये किसकी है, इसके सामने x की वैल्यू कितनी है, 9। इसका मतलब आपका क्या हो गया, Q1 कितना होगा, 9 होगा। क्लियर हो गया। सबसे पहले आपको n plus one upon four इस फॉर्मूले का यूज करना है। फिर क्या करना है आपको, n की जगह हम फ्रीक्वेंसी की टोटल लिख देंगे, ठीक है, 216 प्लस वन अपॉन फोर किया, 217 अपॉन फोर करने पर कितना आया, 54.25, और 54.25 के ठीक बाद में इससे ठीक बड़ी, अगर 48 आ जाता तो हम इसी को ले लेते और उसके सामने x की वैल्यू कितनी है, 8, इसका मतलब Q1 कितना हो जाता, 8 हो जाता। अगर आ जाता 78 तो 78 से बड़ी कौन सी आपकी 96 वाली, मतलब Q1 आपका कितना आ जाता, 10 आ जाता। लेकिन यहाँ पे आपका जो आया है 54.25 आया है, और 54.25 से ठीक बाद वाली आपकी जो CF है वो कौन सी है, 75, और कौन से मूल्य की है, इसके सामने x की वैल्यू क्या है, 9, तो हमारा Q1 कितना हो जाएगा, 9 हो जाएगा। इसी तरीके से आप क्या करोगे, Q3 भी हम कैलकुलेट कर लेंगे। Q3 का हमारा फॉर्मूला क्या होगा, ये जो फॉर्मूला है उसमें आगे आप क्या करोगे, इसको 3 से मल्टीप्लाई कर दोगे तो हमारा फॉर्मूला क्या बन जाएगा, 3 into n plus one upon four. ठीक है, थ्री इंटू एन आपका कितना है two hundred sixteen, two hundred sixteen plus one upon four कर दोगे तो ये हमारे पास में कितना आ जाएगा, ये आपका आ जाएगा 217 में 4 का डिवाइड करना और फिर इसको 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा आपका 162.75। और 162.75 से ठीक बाद वाली, 162.75 से ठीक बाद वाली आपकी कौन सी है, 167, और ये किसकी है, 16 की। इसका मतलब आपका क्या हो गया, Q3 जो है वो कितना होगा, 16 होगा, 16 होगा। ठीक है, Q3 भी हमने निकाल दिया, Q1 भी निकाल दिया। देखिए जो हम एक्स बार निकालते हैं, फिर आप निकालते हो मीन, सॉरी एक्स बार तो यही होता है, मीन ही होता है, ये आपका मीडियन, और एक होता है मोड, एक होता है आपका Q1, एक होता है आपका Q3। ये सारी जो वैल्यू है ना, इन सभी की जो वैल्यू होती है वो इसी के बीच में आएगी। ठीक है, मतलब 6, 8, 9, 10, 11, मतलब हम कह सकते हैं कि 6 से लेके, ठीक है, 6 से सबसे बड़ी आपकी कितनी 25 इनके बीच में आएगी। मीडियन तो क्या होगी, देखो मीडियन Q1 और Q3 तो इन्हीं में से कोई एक वैल्यू होगी, मोड जो होगा वो भी इन्हीं में से कोई वैल्यू होगी, बस जो एक्स बार है वो आपका पॉइंट में भी आ सकता है यहाँ पे। तो देखिए आपका Q1 निकाल दिया हमने, Q3 निकाल दिया। अब हमारा जो फॉर्मूला है वो आपका क्या फॉर्मूला है, वही फॉर्मूला यूज करना है जो हमने ऊपर बताया है। ठीक है, क्वार्टाइल डेविएशन का आपका फॉर्मूला क्या होगा, Q3 minus Q one upon two. तो देखिए यहाँ पे आपका Q3 कितना आया, Q3 हमारे पास में आया था 16, और Q1 हमारा कितना आया था, Q1 हमारा आया था 9। तो आपका फॉर्मूले में वैल्यू रख दो 16 माइनस नाइन अपॉन टू, तो कितना आ जाएगा 3.5। ये आपका 3.5 क्या है, चतुर्थक विचलन है, क्वार्टाइल डेविएशन है। फिर इसका अगर गुणांक अगर पूछा जाए, ठीक है, कोफिशिएंट ऑफ क्वार्टाइल डेविएशन, चतुर्थक विचलन का अगर गुणांक पूछा हुआ है तो गुणांक कोफिशिएंट का फॉर्मूला क्या होता है आपका, Q3 minus Q one upon Q three plus Q one. बस वैल्यू रख दीजिए, Q3 आपका कितना है 16, Q1 कितना है 9, तो 16 माइनस नाइन अपॉन 16 प्लस 9, 16 में से 9 को अगर आप माइनस करोगे तो आपके पास में कितना बचेगा 7, और 16 प्लस अगर 9 करोगे तो आपका कितना आ जाएगा 25, और 7 में अगर आप 25 का डिवाइड करोगे तो ये आपका कितना आ जाएगा 0.28। तो ये आपका क्या है, चतुर्थक विचलन गुणांक होगा।
नेक्स्ट हमारा है, अगर क्वेश्चन आपको अखंडित कंटिन्यूस सीरीज में अगर दे रखा होगा तो आपको किस तरीके से करना है। ठीक है, कंटिन्यूस सीरीज में आपके पास में क्या होगा, वर्ग अंतराल क्लास इंटरवल दे रखा होता है। जैसे हमारे पास में क्लास इंटरवल दे रखा है 10 टू 20, 20 टू 30, 30 टू 40, 40 टू 50, 50 टू 60 और 60 टू 70। और फ्रीक्वेंसी आपकी कितनी है, 110, 125, 86, 45, 18 और 12। तो सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा, इसमें देखो ये तो आपके पास में क्वेश्चन दे रखा होगा, ठीक है, ये हमारे पास में दिया हुआ था। सबसे पहले इसमें हमको क्या करना पड़ेगा, देखो मैंने आपको बताया कि अगर आपको मीडियन अगर निकालनी है, Q1 अगर आपको निकालना है, Q3 अगर आपको निकालना है, ठीक है, ये अगर आपको कैलकुलेट करने हैं मीडियन Q1 Q3, तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे CF निकालनी पड़ेगी, कम्युनिटी फ्रीक्वेंसी। ठीक है, मीडियन Q1 और Q3 को कैलकुलेट करने के लिए CF की जरूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले हम यहाँ पे CF calculate कर लेंगे, कितना आ जाएगा देखो, सबसे पहले 110, फिर इसमें 125 प्लस कर दीजिए 235, फिर 235 में 86 को प्लस किया 321, 321 में 45 को प्लस कीजिए 366, 366 में हमने 18 को ऐड किया 384, 384 में 12 को ऐड कीजिए 396, और F की टोटल भी कितनी आएगी आपकी 396 आनी चाहिए। अब देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है कि यहाँ पे हम जो फॉर्मूला यूज करेंगे, सबसे पहले हमको ये पता है कि हमारा जो Q1 और Q3 है वो 10 और 70 के बीच में, 10 और 70 के बीच में है। सबसे पहले हम क्या मालूम करेंगे कि हमारा जो Q1 है और Q3 है वो कौन से क्लास इंटरवल के बीच में है, मतलब 10 और 20 के बीच में है, 20 टू 30 के बीच में है, 30 टू 40 के बीच में है। तो उसके लिए हम क्या फॉर्मूला यूज करेंगे, Q1 equal to N upon four. ठीक है, इससे हमको क्या पता चलेगा कि हमारा जो Q1 है वो कौन से ग्रुप में है, मतलब 10 टू 20 के बीच में है, कि 20 टू 30 के बीच में है, या 30 टू 40 के बीच में है, इनमें से किस ग्रुप में है वो हमको किससे पता चलेगा, Q1 से। तो देखिए Q1 आपका ये फॉर्मूला है एन अपॉन फोर से पता चलेगा, तो ये आपका हो जाएगा 396 अपॉन फोर, और 396 अपॉन फोर करने पर आपके पास में कितना आ रहा है, 99 आया है। अब आप क्या करोगे, इस 99 के ठीक बाद वाली सीएफ कौन सी है वो देखिए, तो 99 के जस्ट बाद में आपकी सीएफ कौन सी है, 110। इसका मतलब इसके सामने जो आपका क्लास इंटरवल वो कितना है, 10 टू 20। तो अब हमको पता चल गया कि Q1 जो है वो कितना होगा आपका, 10 और 20 के बीच में होगा। ठीक है, Q1 की जो वैल्यू है वो कितनी होगी, 10 और 20 के बीच में होगी। अब 10 और 20 के बीच में क्या होगी वो हम फॉर्मूले से कैलकुलेट करेंगे। ठीक है, हमारा फॉर्मूला क्या हो जाएगा, Q1 equal to L one plus I upon F.
ठीक है, मीडियन में क्या होता था, m माइनस सी होता था, और यहाँ पे आप Q1 निकाल रहे हो तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, Q1 माइनस सी हो जाएगा। इस फॉर्मूले का यूज आपको करना पड़ेगा। Q1 निकालने के लिए हमारा फॉर्मूला क्या बन जाएगा, Q1 equal to L one plus I upon F Q one minus C. और अगर Q3 निकालना है तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा, L one plus I upon F small Q three minus C. ठीक है, वो Q3 के लिए होगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, Q1 निकाल देंगे। अब देखो Q1 में L1 क्या होगा आपका, ये 10, ये 10 क्या होगा L1, I क्या होगा, इनके बीच में डिफरेंस कितना है, 10 और 20 के बीच में कितना डिफरेंस है, 10 का, तो आई आपका कितना हो जाएगा, 10 हो जाएगा। फिर नीचे ये देखिए फॉर्मूले में आपका क्या है, F, ठीक है, फ्रीक्वेंसी। तो ये जो फ्रीक्वेंसी है, ये फ्रीक्वेंसी आपकी कौन क्या होगी, ये आपकी हो जाएगी 110। ठीक है, फ्रीक्वेंसी आपकी क्या होगी, 110 हो जाएगी, तो ये आपकी 110। और C क्या हो जाएगा, C हमारा क्या होता है, जो हमारा ये वर्ग आया है आपका Q1 का, ठीक है, उससे पहले वाला, तो इससे पहले आपका कोई ग्रुप है ही नहीं, इसका मतलब C की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो ये सारे वैल्यू हम क्या करेंगे, फॉर्मूले में लिख देंगे। ठीक है, ये देखिए आपका फॉर्मूला Q1 का फॉर्मूला हमारा क्या हो जाएगा, L1 plus I upon F Q1 minus C. तो L1 आपका कितना था, 10, I कितना था, इंटरवल कितना था, 10, और F आपका कितना था, 110, C आपका Q1 कितना था, Q1 तो हमने कैलकुलेट किया था, कितना आया था, 99 आया था। ठीक है, ये सारी वैल्यू देखो यहाँ पे हम फॉर्मूले में लिख देंगे ऊपर से देख के। ठीक है, ये देखिए टेबल में देखिए आप, ये जो हमारा फॉर्मूला है, ठीक है, इसमें L1 कितना होगा आपका, 10, तो सबसे पहले आप लिख दोगे 10 plus I upon F। I क्या है, मतलब इनके बीच में इंटरवल कितना है, 10 और 20 के बीच में 10 का डिफरेंस है, अपॉन F कितना है, 110, तो 110। फिर Q1 माइनस सी, Q1 हमारा कितना आया था, 99 आया था, और C का मतलब ये जो हमारा ग्रुप आया है उससे पहले वाला ग्रुप तो है ही नहीं, इसका मतलब C की वैल्यू कितनी होगी, जीरो होगी। ठीक है, इसको आप सोल्व कर लीजिए तो ये आपका कितना आ जाएगा, इसको सोल्व करने पर आपके पास में आ जाएगा 10 प्लस नाइन इक्वल टू नाइनटीन। इसका मतलब Q1 जो है वो आपका कितना हो जाएगा, 19। इसी तरीके से हम क्या करेंगे, Q3 भी कैलकुलेट कर लेंगे, और Q3 के लिए आप सबसे पहले स्मॉल Q3 का फॉर्मूला क्या यूज करोगे, 3 इंटू एन अपॉन फोर। ठीक है, n आपका क्या है, 396 है, उसमें अगर हम 4 का डिवाइड करें कितना आएगा, 99, और 99 को इस 3 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास में कितना आ जाएगा, 297। अब 297 से ठीक बड़ी सीएफ कौन सी देखी है, 297 से बड़ी ठीक बाद वाली कौन सी है, 321। कौन से ग्रुप की है, 30 टू 40। इसका मतलब आपका जो Q3 है ये कितना होगा, 30 टू 40 के बीच में होगा। अब 30 और 40 के बीच में क्या है, उसके लिए हम क्या करेंगे, फॉर्मूला यूज करेंगे। क्या फॉर्मूला यूज करेंगे, Q3 equal to L one plus I upon F Q three minus C, ये फॉर्मूला यूज करेंगे। इस फॉर्मूले में देखो कौन कौन सी वैल्यू क्या होगी, तो देखो हमारा ग्रुप कौन सा आया है, 30 टू 40 आया है, तो एल वन आपका कितना हो जाएगा, 30, आई कितना हो जाएगा आपका, 30 और 40 के बीच में कितना डिफरेंस है, 10 का। आई अपॉन एफ, एफ आपका कितना हो जाएगा, 86। और आपको किसकी जरूरत पड़ेगी, क्यू वन। क्यू वन आपका कितना आया था, क्यू वन आपका आया था 297 आया था, ठीक है, N upon four into three करने पर। और सी आपका क्या हो जाएगा, ये 235, ये आपका क्या है, सी की वैल्यू होगी। तो ये सारी वैल्यू आप क्या करोगे, फॉर्मूले में लिख देंगे, ठीक है। तो फॉर्मूले में अगर हमने पुट की, ये सारे वैल्यू लिख दी यहाँ पे, तो कितना आ गया, ये 37.20 आ गया है। तो देखो ये हमारे पास में क्या आया है, क्यू थ्री, तो क्यू थ्री भी आ गया आपका। क्यू थ्री कितना आया, 37.20, और क्यू वन कितना आया आपका, 19, 19। तो क्यू डी चतुर्थक विचलन अगर पूछे तो क्या हो जाएगा, Q three minus Q one upon two, तो thirty seven point two zero minus nineteen upon two करोगे कितना आ जाएगा, 9.1। ये आपका क्या आया है, चतुर्थक विचलन। अगर इसका गुणांक पूछें तो गुणांक क्या होगा, कोफिशिएंट का formula Q three minus Q one upon Q three plus Q one, ठीक है। इस फॉर्मूले में आपको क्या करना पड़ेगा, वैल्यू रखनी पड़ेगी, ठीक है। इसमें आप वैल्यू रख दोगे तो क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा thirty seven point two zero minus nineteen upon thirty seven point two zero plus nineteen, ठीक है। इसको आप सोल्व कर लीजिएगा। और जो कोफिशिएंट होता है, गुणांक होता है, उसकी वैल्यू हमेशा एक से कम आती है, एक आ सकती है या एक से कम आएगी। तो इसको आप सोल्व कर लीजिएगा। 37.20 में से 19 को माइनस कर देना और इन दोनों को 37.20 प्लस 19 को प्लस कर देना और फिर आपस में डिवाइड कर देना, जो आएगा वो हमारा क्या हो जाएगा, कोफिशिएंट हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको quartile deviation निकालना है, चतुर्थक विचलन।
अब नेक्स्ट हमारा है Mean Deviation, माध्य विचलन हम किस तरीके से कैलकुलेट करेंगे। तो देखिए Mean Deviation जो होता है उसको हम समांतर माध्य एक्स बार से भी निकाल सकते हैं, दूसरा मीडियन से भी हम कैलकुलेट कर सकते हैं, और तीसरा आपका मोड, तीनों से हम कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है, जो माध्य विचलन होता है वो समांतर माध्य, मध्यिका, बहुलक, मीन, मोड, मीडियन तीनों से कैलकुलेट किया जाता है। और इसमें जो हम डेविएशन निकालते हैं उसमें हम क्या करते हैं, जो साइन होते हैं उनको हम क्या करते हैं, इग्नोर। मतलब जो विचलन है डेविएशन, अगर वो माइनस में आ रहा है तो भी उसको क्या करना है, हमको प्लस में माना जाता है, उसको धनात्मक माना जाता है। और उसके लिए देखो आप डीएक्स कैसे निकालोगे, एक्स माइनस एक्स बार करके, या हम एक्स माइनस मीडियन से भी आप निकाल सकते हो तो एक्स माइनस एम करके निकाल सकते हैं। ठीक है, उसको आप क्या लिखोगे, डी एम। और अगर बहुलक से निकालोगे तो बहुलक के लिए आप क्या लिखोगे, एक्स माइनस जेड। ठीक है, तीनों से निकाल सकते हैं। अगर जनरली आपका एग्जाम में जो पूछा जाता है अधिकतर वो क्या पूछा जाएगा, समांतर माध्य की सहायता से, और या फिर मध्यिका मीडियन की सहायता से पूछा जाता है। अगर क्वेश्चन में कुछ भी लिखा हुआ नहीं है किससे निकालना, बस लिखा हुआ है कि Mean Deviation कैलकुलेट कीजिए, तो फिर आप किससे करोगे, मीडियन से करोगे, मध्यिका से निकालना है हमको। सबसे पहले देखिए अगर आपके पास में जो क्वेश्चन आया है वो किस तरीके से आया है, इंडिविजुअल सीरीज में सात विद्यार्थियों की हाइट हमको दे रखी है। तो सबसे पहले इसको आप क्या करना, एक बार इसको क्रम से जमा लेना, ठीक है, असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में। तो 138, 140, 150, 150 जो पिछली बार वाला क्वेश्चन था उसी को हमने लिया है। ठीक है, इसको हमने क्या कर दिया, एक बार तो अरेंज कर दिया है। अरेंज अगर नहीं करोगे तो भी काम हो जाएगा, लेकिन आपको क्या करना है, कोई सा भी क्वेश्चन आ जाए उसको आप एक बार अरेंज कर लेना है। ठीक है, छोटे से बड़े क्रम में उसको जमा लेना। फिर इसमें हम सबसे पहले क्या करेंगे, मीन निकाल देंगे, एक्स बार निकाल देंगे। ठीक है, तो एक्स बार कैसे निकालोगे, इन सब की जो टोटल आई है एक्स की 1073, उसमें हम क्या करेंगे, सेवन का डिवाइड कर देंगे, कितना आ जाएगा 153.28। अब आप क्या करोगे, dx निकालोगे, ठीक है, ये वाला, और कैसे निकालोगे, x माइनस एक्स बार करके। एक्स बार आपका कितना आया है 153.28। तो इन सभी x की वैल्यू में से हम क्या करेंगे, 153.28 को माइनस करेंगे। तो देखो सबसे पहले 138 में से माइनस कर दोगे, आप क्या माइनस कर दोगे, 153.28 को। फिर 140 में से माइनस करना है, फिर 150 में से, फिर 150 में से, 160 में से, इस तरीके से हम माइनस करेंगे। तो माइनस करने पर आपका कितना आ जाएगा, देखो सबसे पहले अगर आप 138 में से 153.28 को माइनस करोगे दिया जाएगा आपका 15.28। फिर 140 में से 153.28 को माइनस करोगे, क्योंकि हमारा फॉर्मूला क्या लिखा ऊपर हमने, dx कैसे निकालोगे, x में से x बार को माइनस करना। ये हमारे पास में सब x हैं, इन सब में से हम मीन जो आया है हमारा उसको माइनस कर रहे हैं। ठीक है, तो ये आपका क्या आ जाएगा dx आ जाएगा। और इनकी हमने टोटल कर ली। देखो यहाँ पे हमने माइनस का साइन का ध्यान नहीं रखना, सबको आपको पॉजिटिव लिखना है। देखो 138 में से अगर आप 153.28 को माइनस करो कितना आएगा, माइनस के 15.28 आएगा। लेकिन Mean Deviation में हम क्या करते हैं, सबको पॉजिटिव मानते हैं, ये बात आपको ध्यान रखनी है। सबको आपको क्या करना है, माइनस में अगर आ रहा है तो भी उसको प्लस में ही लिखना है। तो माइनस के 15.28 नहीं लिखेंगे, हम क्या लिखेंगे, प्लस के 15.28। फिर देखो 140 में से अगर आप 153.28 को माइनस करोगे तो भी माइनस के 13.28 आएगा, लेकिन आपको यहाँ पे भी प्लस का लिखना है, प्लस के 13.28 को ही लिखना है। ठीक है, सब जगह आपको क्या लिखना है, पॉजिटिव साइन ही लिखना है, माइनस को नहीं लिखना है। इसके लिए हम क्या करते हैं, dx के साथ में ये दो खड़ी रेखाएं खींच देते हैं, ठीक है, जिसको क्या कहा जाता है, मॉड्यूलस। इसका मतलब क्या हुआ, हमने साइन को इग्नोर कर दिया है, ठीक है, चिन्हों का ध्यान नहीं रखा है, सभी मूल्यों को हमने धनात्मक माना है, पॉजिटिव माना है। अब देखिए इन सबको आप प्लस कर दीजिए, तो इन सबको प्लस करने पर हमारे पास में कितना आएगा, 70.28। अब हमारा जो Mean Deviation है उसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, ये जो dx की टोटल आई है उसमें आपको क्या करना है, इस n की टोटल का डिवाइड कर देंगे, तो हमारा फॉर्मूला क्या बन जाएगा, ये देखो इसकी जो टोटल है उसको आप क्या लिखोगे, समेशन dx, और इसमें आप डिवाइड किसका कर रहे हो, n का, तो n का हम क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे। तो ये हमारा क्या हो गया फॉर्मूला। क्या फॉर्मूला बना आपका, समेशन dx upon n। तो समेशन आपका dx कितना आया है, 70.28 में 7 का डिवाइड करोगे तो क्या आ जाएगा आपका, माध्य विचलन आ जाएगा, Mean Deviation आ जाएगा, और कितना आएगा ये 10.04। अब देखिए यही क्वेश्चन अगर आपको मीडियन से करना है तो यहाँ पे आपको एक्स बार नहीं निकालना पड़ेगा, आपको क्या निकालना पड़ेगा, मीडियन निकालना पड़ेगा। और मीडियन का फॉर्मूला क्या होता है आपका, n plus one upon two, और n plus one upon two मतलब seven plus one upon two करोगे आपका क्या जाएगा, फोर। फोर्थ आइटम आपका, आपका क्या है, 150 है, मतलब इस क्वेश्चन में आपकी मीडियन कितनी है, 150। और मीडियन से अगर आपको कैलकुलेट करना है तो यहाँ पे आप लिखोगे D M equal to X minus M. अब x माइनस एम मतलब 138 में से मीडियन कितना आपका 150, तो 138 में से सबसे पहले यहाँ पे जो आपका फर्स्ट कॉलम यहाँ बनेगा, यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा 138 माइनस 150, फिर आपका हो जाएगा 140 माइनस 150, फिर 150 माइनस 150, 150 माइनस 150, यहाँ पे 160 माइनस 150, फिर 165 माइनस 150, 170 माइनस 150। मतलब मीडियन अगर आपका 150 आया है तो इन सभी में से आप 150 को माइनस कर दीजिए। अगर आप मीन से कर रहे हो, मीन अगर आपका 153.28 आया है तो इन सब में से आप क्या करोगे, 153.28 को माइनस कर दोगे। मीडियन अगर आपका 150 आया है तो यहाँ पे इन सब जगह आप क्या लिख दोगे, 150 लोग 150 लिख देंगे अगर मीडियन से कर रहे हैं तब, ठीक है। तो ये देखिए मैंने जो आपको यहाँ पे सोल्व कर रखा वो केवल मध्यिका वाला बता रखा है, तो मध्यिका निकाल, सॉरी समांतर माध्य वाला बता रखा है। तो समांतर माध्य मीन आपका कितना आया है 153.28, फिर इन सब में से हमने 153.28 को माइनस कर दिया, डीएक्स आ गया, और फिर इसकी ये जो टोटल आई है उसमें हमने इसका डिवाइड कर दिया। मीडियन में भी सेम आपको ऐसे ही करना है, सबसे पहले मीडियन निकाल दीजिए, फिर यहाँ पे जो भी आएगी वैल्यू इन सबको आप प्लस कर दोगे, उसमें भी आपको एन का डिवाइड करना है। तो मीन डिविएशन अगर आप मीडियन से निकालोगे फॉर्मूला क्या बन जाएगा, sigma D M upon N. तो तरीका सेम वही रहेगा, बस आपको वहां पे क्या करना पड़ेगा, मीडियन निकालनी पड़ेगी। अब देखिए ये तो हमारा क्वेश्चन जो था वो किसमें था आपका, इंडिविजुअल सीरीज में था, व्यक्तिगत श्रेणी में था। ये क्वेश्चन आपका क्या है, देखो इसमें आपके पास में ये दो चीजें दे रखी होगी, एक तो हमारे पास में x दे रखा होगा और दूसरा f दे रखा होगा, साइज दे रखी है, फ्रीक्वेंसी दे रखी है, ठीक है। तो x आपके पास में कोई अगर एक निश्चित मूल्य दे रखे हों, जैसे कि आपका सिक्स एट नाइन, ये आपका एक तरह से क्या है, पूरी वैल्यू दे रखी है और साथ में फ्रीक्वेंसी भी दे रही है, इसका मतलब कौन सी सीरीज होगी, डिस्क्रीट सीरीज होगी, खंडित श्रेणी होगी। अब समांतर माध्य से अगर आपको माध्य विचलन निकालना है, ठीक है, Mean Deviation हम किससे कैलकुलेट कर रहे हैं, फ्रॉम मीन। मीन मतलब एक्स बार से अगर आप कैलकुलेट कर रहे हो तो सबसे पहले आपको एक्स बार निकालना पड़ेगा। एक्स बार के लिए हमने पिछली क्लास में पढ़ा था कि एक्स बार आप कैसे निकालोगे, अगर एक्स और एफ दे रखा है तो हम मीन कैसे निकालेंगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, एफ को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे क्या आ जाएगा, एफ एक्स आ जाएगा। तो सबसे पहले सिक्स को ट्वेंटी एट से मल्टीप्लाई किया वन सिक्सटी एट आ गया, एट को ट्वेंटी से मल्टीप्लाई किया वन सिक्सटी आ गया, नाइन को ट्वेंटी सेवन से मल्टीप्लाई किया टू फोर्टी थ्री आ गया, टेन को ट्वेंटी वन से मल्टीप्लाई किया टू हंड्रेड टेन आ गया। इस तरीके से आप क्या करोगे, एफ एक्स निकाल दोगे। फिर इन सारी एफ एक्स की टोटल करेंगे, कितनी आ रही है टू थाउजेंड एट हंड्रेड एट्टी सिक्स। इसमें आप क्या करोगे, एफ या एन का डिवाइड कर देंगे और एन यहाँ पे क्या होगा आपका, एफ की टोटल टू हंड्रेड सिक्सटीन। तो यहाँ पे आपका जो एक्स बार है वो क्या आ जाएगा, एक्स बार आपका हो जाएगा, फॉर्मूला हो जाएगा sigma F X upon N.
एफ एक्स की टोटल कितनी है, 2886 में हम डिवाइड कर देंगे एफ की टोटल का या एन का, और ये एन आपका कितना है 216, तो कितना आएगा आपका 13.36। ये आपका क्या आ गया है, समांतर माध्य आ गया है, मीन आ गया है। अब आगे हम क्या करेंगे, डी एक्स निकालेंगे, और डी एक्स आप कैसे निकालोगे, एक्स माइनस एक्स बार करके। यहाँ पे भी हमको साइन का ध्यान नहीं रखना है, Mean Deviation माध्य विचलन में हम साइन का ध्यान नहीं रखते हैं। यहाँ पे देखिए समांतर माध्य कितना आया 13.36, तो इन सभी एक्स में से आपको क्या करना है, 13.36 को माइनस करना है। तो सबसे पहले 6 में से हमने माइनस किया 13.36, कितना आ जाएगा 7.36। फिर 8 में से माइनस करेंगे, कितना माइनस करोगे आप, मीन 13.36 को, तो कितना आ जाएगा 5.36। फिर 9 में से माइनस करेंगे 13.36 को, यह आ जाएगा आपका 4.36। फिर 10 में से माइनस किया 13.36, 3.36 आ गया। फिर 11 में से माइनस करेंगे 13.36 को, तो आपका आ जाएगा 2.36। फिर 15 में से माइनस करेंगे 13.36 को, ये आपका आ जाएगा 1.64। फिर 16 में से माइनस करेंगे 13.36 को, तो आपका आ जाएगा 2.64। फिर 20 में से माइनस करेंगे तो आपका कितना आ जाएगा 6.64। और 25 में से 13.36 को माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा 11.64। ठीक है, ये सारी जो x की वैल्यू है, इन सभी x की वैल्यू में से हमने कितना माइनस किया 13.36 को, तो हमारे पास में ये कॉलम बन गया है। अब देखिए यहाँ पे हमारे पास में इस सीरीज में क्या होता है, आपके पास में फ्रीक्वेंसी भी होती है। तो ये जो dx आएगा, अब उसको हम क्या करेंगे, इस f वाले कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे, गुणा करेंगे। ठीक है, तो f को अगर आप मल्टीप्लाई करोगे इस dx के साथ में तो ये क्या बन जाएगा, f इंटू डी एक्स बन जाएगा। ठीक है, f इंटू डी एक्स का मतलब क्या हो गया, इस f को आपने मल्टीप्लाई किया किसके साथ में, इस dx के साथ में। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, 28 को मल्टीप्लाई करोगे 7.36 के साथ में, तो कितना आ जाएगा 206.08। फिर 20 को मल्टीप्लाई करेंगे आप किसके साथ में, 5.36 के साथ में, कितना आ जाएगा 107.2। फिर 27 को मल्टीप्लाई करेंगे 4.36 के साथ में, तो आपका आ गया है 117.72। फिर हम 21 को मल्टीप्लाई करेंगे 3.36 के साथ में, मतलब इस F वाले कॉलम को इस डी एक्स वाले कॉलम के साथ में मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आ जाएगा, ये वाला कॉलम आ जाएगा आपका लास्ट वाला, एफ इंटू डी एक्स आ जाएगा। ठीक है, फिर 22 को 2.36 से, फिर 26 को 1.64 से, फिर 23 को 2.64 से, 24 को 6.64 से और फिर 25 को 11.64 से हमने मल्टीप्लाई किया तो ये हमारे पास में वैल्यू आ गई है। इन सबको आप प्लस कर दीजिए, ऐड कर दीजिए, कितना आ गया है 1107.2। अब आपका जो फॉर्मूला है वो क्या बन जाएगा, इसकी टोटल में, इस एफ डी एक्स की टोटल में आप क्या करोगे, एफ की टोटल का डिवाइड कर देंगे तो फॉर्मूला आपका क्या बन जाएगा, सिग्मा एफ डी एक्स की टोटल में आपको किसका डिवाइड करना है, इस एफ की टोटल का, या एफ की टोटल को आप चाहे तो एन लिख दीजिए, या एन की जगह हम क्या लिख सकते हैं, एन की जगह आप लिख सकते हो सिग्मा एफ भी लिख सकते हो। तो फॉर्मूला देखो आपको याद करने की जरूरत नहीं, फॉर्मूला आपका यहीं से बन रहा है। क्या फॉर्मूला बन रहा है, बस ये जो एफ डी एक्स है इसकी टोटल में हम इस एफ की टोटल का डिवाइड करेंगे। तो इस देखो एफ डी एक्स की टोटल कितनी आ रही है आपकी, 1107.2 आया है, इसमें आप किसका डिवाइड करोगे, 216 का। ठीक है, ये देखिए 1107.2 में हमने 216 का डिवाइड किया, कितना आ गया 5.125। ये आपका क्या है, माध्य विचलन। अच्छा, इसमें एक और चीज ध्यान रखनी है, अगर आपको माध्य विचलन गुणांक पूछा जाए, coefficient of mean mean deviation, अगर कोफिशिएंट ऑफ Mean Deviation पूछा जाए तो जो आपने Mean Deviation निकाला है उसमें आप क्या करोगे, मीन समांतर माध्य का डिवाइड कर दोगे। जैसे अगर देखो इसमें आपका Mean Deviation कितना आया है 5.125 और समांतर माध्य कितना आया था आपका 13.36। 13.36 का डिवाइड करने पर आप, आपके पास में क्या आ जाएगा, माध्य विचलन गुणांक आ जाएगा, कोफिशिएंट ऑफ Mean Deviation आ जाएगा। अगर ये पूछ रखा हो तो ये आप लास्ट में कर सकते हो। अगर आपने Mean Deviation मीडियन से निकाला है तो इसका कोफिशिएंट का फॉर्मूला क्या बन जाएगा, उस Mean Deviation में आप क्या करोगे, मीडियन का डिवाइड कर दोगे। मतलब आपने Mean Deviation जिससे कैलकुलेट किया है उसी का डिवाइड करना है। अगर आपने समांतर माध्य से निकाला है तो समांतर माध्य का डिवाइड करो, मीन का डिवाइड करेंगे, मीन से अगर निकाला है तो। मीडियन से अगर निकाला है तो मीडियन का डिवाइड करेंगे, मध्यिका से अगर आपने ज्ञात किया है तो मध्यिका का डिवाइड करने पर आपके पास में क्या आ जाएगा, माध्य विचलन गुणांक, कोफिशिएंट ऑफ Mean Deviation आ जाएगा।
अब नेक्स्ट आपका है, अगर आपके पास में जो क्वेश्चन है वो अखंडित श्रेणी में दे रखा हो, सतत श्रेणी में, कंटिन्यूस सीरीज में, जिसमें आपके पास में क्या है, वर्ग अंतराल है, तो वो हम किस तरीके से ज्ञात करेंगे। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि जो हमने पिछला क्वेश्चन खंडित श्रेणी में किया था, सेम तरीका, सेम मेथड यहाँ पे भी हमको अप्लाई करना है। थोड़ा सा डिफरेंस क्या है वो देख लीजिए। हमारे पास में क्वेश्चन जो होगा उसमें ये दोनों कॉलम दे रखे होंगे, ठीक है। एक तो आपको मजदूरी दे रखी है 10 to 20, 20 to 30, 30 to 40, 40 to 50, 50 to 60 और 60 टू 70, और साथ में हमारे पास में फ्रीक्वेंसी दे रखी है 110, 125, 86, 45, 18 और 12, और इनकी टोटल कितनी है 396। तो ये तो हमारे पास में दिया हुआ था, ये दोनों कॉलम हमारे पास में दिए होंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसमें मिड वैल्यू निकालेंगे, मध्यमान, जिसको आप क्या कहोगे, एक्स। और मिड वैल्यू कैसे निकालते हैं वो मैंने आपको पहले सिखाया था। ये जो हमारा वर्ग अंतराल है 10 से 20 है, इन दोनों को जोड़ लो, 10 और 20 कितना होता है 30, 30 में अगर आप 2 का डिवाइड करोगे कितना आ जाएगा, 15 आ जाएगा, 15 आ जाएगा। फिर 20 प्लस 30 करोगे, 20 और 30 कितना होता है 50, 50 में 2 का डिवाइड करोगे 25 आ जाएगा। फिर 30 और 40 कितना होता है, 70 में 2 का डिवाइड कर दो 35 आ जाएगा। मतलब इन दोनों को जोड़ के 2 का डिवाइड कर दीजिए। 40 और 50 कितना होते हैं 90, 90, 90 में 2 का डिवाइड करोगे 45। फिर 50 प्लस 60 करोगे 110 और उसमें 2 का डिवाइड करोगे 55। फिर 60 प्लस 70 कितना होता है 130, 130, और 130 में 2 का डिवाइड करोगे तो 65 आ जाएगा आपका पास में, क्या आ जाएगा 65। तो ये आपके पास में x आ गया है। अब देखिए, केवल आप ये दोनों कॉलम देखिए, F तो आपको दे रखा था, X आपने निकाल दिया था, ठीक है। अब F और X को कौन सी श्रेणी में दिए होते हैं, खंडित श्रेणी में, डिस्क्रीट सीरीज में। जो पिछला क्वेश्चन हमने किया था, ठीक है, उसमें X और F दे रखा था। यहाँ पे हमारे पास में क्लास इंटरवल दे रखा था, हमने क्या किया यहाँ पे X निकाल दिया। अब ये कौन सी सीरीज बन गई है, अब ये डिस्क्रीट सीरीज बन गई है, खंडित श्रेणी बन गई है। इसका मतलब अभी जो मेथड हमने यूज की थी पिछली बार, ठीक है, पिछले क्वेश्चन में हमने जो मेथड यूज की थी वही अब हम यहाँ पे यूज करेंगे। सबसे पहले आप dx निकाल दोगे, कैसे निकालोगे, x माइनस एक्स बार करके, और फिर उसको आप क्या करोगे, f से मल्टीप्लाई कर दोगे, तो क्या आ जाएगा आपका f इंटू डी वाला लास्ट वाला कॉलम बन जाएगा। कैसे बन जाएगा, इस वाले कॉलम को इस वाले कॉलम से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, ये निकालना पड़ेगा dx equal to x minus x bar, और फिर उसको आप f से मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये आपका लास्ट वाला कॉलम बन जाएगा। तो देखिए कैसे होगा, सबसे पहले हमने यहाँ पे एफ एक्स निकाल दिया, ठीक है। एफ एक्स आपके पास में कितना आ गया है इसकी टोटल 11,580 और इसमें एफ की टोटल का डिवाइड कर दीजिए तो हमारे पास में क्या आ जाएगा, समांतर माध्य आ जाएगा, ठीक है। इसके बारे में हम पहले कर चुके हैं। तो यहाँ पे आपका समांतर माध्य कितना आया, 29.24। ये आपका क्या है, मीन है, समांतर माध्य है। अब आपको क्या करना है, dx वाला कॉलम जो मैंने आपको अभी ऊपर बताया है, dx आप कैसे निकालोगे, x माइनस एक्स बार करके। X आपके पास में कितना है, देखिए ये सब x हैं, तो इन सब में से आप क्या करोगे, x बार मतलब 29.24 को माइनस करते जाओगे। सबसे पहले आप 15 में से माइनस कीजिए 29.24 को, तो कितना आ जाएगा आपका, 14.24 आ जाएगा। फिर इस 25 में से माइनस कीजिए कितना, 29.24 को, कितना आ जाएगा, 4.24 आ जाएगा। फिर 35 में से माइनस कीजिए 29.24 कितना आ जाएगा, 5.76। फिर 45 में से माइनस कीजिए 29.24 को, कितना आ जाएगा, 15.76। फिर 55 में से माइनस कीजिए 29.24 को, ये आ जाएगा आपका 25.76। और फिर 65 में से माइनस कीजिए 29.24 कितना आ जाएगा, 35.76। ये आपके पास में आ गया है dx। यहाँ पे भी आपको माइनस के जो साइन है उसको इग्नोर करना है, ध्यान नहीं रखना, सबको प्लस में लिखना है। तो देखिए हमने यहाँ पे सबको प्लस में लिखा है। अब इस dx वाले कॉलम को आप क्या करोगे, इस f वाले कॉलम से मल्टीप्लाई कर दोगे। तो ये तो है f और ये है dx, तो क्या बन जाएगा, f इंटू डी बन जाएगा। F को मल्टीप्लाई करना है dx के साथ में, ठीक है, हमने ऊपर लिख रखा है f को मल्टीप्लाई करेंगे dx के साथ में। तो सबसे पहले 110 को मल्टीप्लाई करोगे आप 14.24 के साथ में, फिर 125 को मल्टीप्लाई करेंगे 4.24 के साथ में, फिर 86 को मल्टीप्लाई करोगे आप 5.76 के साथ में, तो ये हमारे पास में आते रहेंगे। फिर 45 को आपने 15.76 से मल्टीप्लाई किया तो 709.2 आ गया। फिर 18 को 25.76 से मल्टीप्लाई किया तो 463.68 आ गया। और लास्ट में 12 को मल्टीप्लाई करोगे आप 35.76 के साथ में तो आ जाएगा 429.12। तो ये आपके पास में एफ डी एक्स आ गया है। अब इस एफ डी एक्स की हम क्या करेंगे, टोटल, तो कितनी आ जाएगी, 4193। और इसमें हम किसका डिवाइड करेंगे, इस एफ की टोटल का।
और एफ की टोटल कितनी आई है 396। तो इस four ninety, four one nine three में आप किसका डिवाइड करोगे, 396 का। तो हमारा फॉर्मूला क्या बन जाएगा, देखो इस एफ डी एक्स की टोटल को हम क्या लिखेंगे, समेशन एफ डी एक्स, और इसमें आप किसका डिवाइड कर रहे हो, इस एफ की टोटल का, समेशन एफ लिख दीजिए, या समेशन एफ की जगह अगर हम चाहें तो क्या लिख सकते हैं, एन भी लिख सकते हैं, दोनों करेक्ट है, दोनों सही हैं। तो ये हमारा देखिए फॉर्मूला है, इसमें हमने वैल्यू रखी है और 10.59 आ गया है, ठीक है। 4193.76 में 396 का डिवाइड किया तो कितना आ गया 10.59। ये हमारा क्या है, Mean Deviation, माध्य विचलन। और अगर इसका गुणांक पूछा जाए तो क्या हो जाएगा, Mean Deviation में हम क्या करेंगे, मीन का डिवाइड कर देंगे समांतर माध्य का। तो देखो Mean Deviation आपका आया 10.59, इसमें हम डिवाइड कर देंगे किसका, एक्स बार का। एक्स बार कितना आपका 29.4, 29.24 का डिवाइड किया कितना आ गया 0.364। ये आपका क्या है, माध्य विचलन। अब देखो यही क्वेश्चन अगर आपका मध्यिका से करना हो तो मध्यिका के लिए आप क्या करोगे, यहाँ पे इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। मध्यिका के लिए आप क्या करोगे, यहाँ पे सी एफ निकालोगे, तो यहाँ पे एक कॉलम आपका क्या बन जाएगा, सी एफ बन जाएगा, ठीक है, सी एफ। फिर आप क्या करोगे मध्यिका के लिए, मध्यिका के लिए हम सबसे पहले करते हैं small M equal to N upon two करोगे, मतलब 396 अपॉन टू करोगे। फिर जो आएगा 396 अपॉन टू करने पर कितना आएगा, ये आपका आएगा 198। फिर आप देखोगे 198 से ठीक बड़ी सी एफ कौन सी है, फिर आपको पता चल जाएगा आपका जो मीडियन है वो कितना है, ठीक है, 20 और 30 के बीच में है या 10 और 20 के बीच में है, तो 20 और 30 के बीच में होगा। अब 20 और 30 के बीच में क्या है वो आप फॉर्मूले से निकालोगे, आपका फॉर्मूला क्या बन जाएगा, median equal to L one plus I upon F M minus C. इससे आपके पास में क्या होगा, मीडियन आ जाएगी। जो भी मीडियन आती है, फिर आप क्या करोगे, अब x माइनस यहाँ पे क्या कॉलम बन जाएगा आपका, D M equal to X minus M. पहले हम समांतर माध्य को माइनस कर रहे थे, अगर आप मध्यिका से करोगे मीडियन से तो यहाँ पे आपको मीडियन को माइनस करना होगा, ठीक है, और यहाँ पे भी साइन आप इग्नोर कर दोगे, सबको पॉजिटिव लिखोगे। फिर इस डी एम को आप एफ से मल्टीप्लाई करोगे, क्या आ जाएगा, एफ इंटू डी एम आ जाएगा। और फिर लास्ट में हमारा जो फॉर्मूला है वो क्या बन जाएगा, mean deviation equal to summation F D M upon N. मतलब कहने का मतलब ये है कि मीडियन में भी आपका तरीका सेम वही रहेगा, बस मीडियन आपको निकालनी है। और मीडियन कैसे निकालनी है पहले हम पढ़ चुके हैं, उसी तरीके से आपको निकालनी है। अब देखिए तीसरा इसमें आ जाता है वो आपका कौन सा है, प्रमाप विचलन, ठीक है, स्टैंडर्ड डेविएशन या मानक विचलन जिसको हम कहते हैं। और मानक विचलन जो है आप कैसे निकालोगे, तो देखिए सबसे पहले आपको जो क्वेश्चन है उसमें आपको दे रखी केवल एक इंडिविजुअल सीरीज दे रखी है, ठीक है। एक्स आपके पास में कितना है, 10, 12, 18, 25, 30। तो सबसे पहले इसमें हम क्या करेंगे, dx निकाल देंगे। और dx कैसे निकालते हैं, x माइनस एक्स बार करके। तो यहाँ पे हमने x बार निकाला है, ठीक है। x बार आपका कितना आया है, 19, ठीक है। कैसे निकालोगे x बार, इस 95 में हम डिवाइड कर देंगे किसका, 5 का। तो 95 में नाइनटीन, नाइन्टी फाइव में 5 का डिवाइड किया कितना आ गया, 19 आ गया। अब देखो यहाँ पे हमको आ, साइन इग्नोर नहीं करना है, ठीक है। साइन का हमको क्या करना है, ध्यान रखना है। तो देखो यहाँ थोड़ी सी मिस्टेक है। सबसे पहले आप देखो 10 में से 19 को माइनस करो, यहाँ पे कितना आएगा, माइनस का 9 आएगा। फिर 12 में से 19 को माइनस करो कितना आएगा, यहाँ पे माइनस का 7 आएगा। फिर 18 में से 19 को माइनस करें कितना आएगा, ये माइनस का 1 आएगा। फिर 25 में से 19 को माइनस करेंगे यहाँ पे 6 आएगा। और फिर 30 में से 19 को माइनस करोगे, ठीक है, सॉरी देखो 25 में से 19 को माइनस किया 6 आ गया। और फिर 30 में से 19 को माइनस करो क्या आ जाएगा आपके पास में, 11 आ जाएगा। अब देखो यहाँ पे जो माइनस मारा उसको माइनस में लिखना, जो प्लस मारा उसको प्लस में लिखना। केवल Mean Deviation माध्य विचलन में हम साइन का ध्यान नहीं रखते, प्रमाप विचलन में तो आपको ध्यान रखना है, माइनस वाले को माइनस में, प्लस वाले को प्लस में लिखना है। अब लास्ट में हम क्या करेंगे, इसका स्क्वायर कर देंगे, ठीक है। ये जो हमारे पास में dx आया ना है, ये dx, इसका हम क्या करेंगे, स्क्वायर कर देंगे। स्क्वायर से क्या होगा, सारी वैल्यू आपकी क्या होगी, प्लस में बदल जाएगी। देखो माइनस का 9 है, इसका स्क्वायर करोगे माइनस नाइन इंटू माइनस नाइन, तो आपका क्या हो जाएगा, प्लस का 81 आ जाएगा। तो यह हो जाएगा प्लस का 81। फिर minus seven into minus seven करोगे, प्लस का 49 आ जाएगा। फिर minus one into minus one करोगे, प्लस का 1 आ जाएगा। फिर सिक्स इंटू सिक्स करोगे तो प्लस में वैसे प्लस में रहेगा 36, और इलेवन इंटू इलेवन करोगे आपका कितना आ जाएगा, 121। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, साइन का ध्यान रखना है, माइनस वाले को माइनस में लिखना है, प्लस वाले को प्लस में लिखना है। अब स्टैंडर्ड डेविएशन का जो फॉर्मूला है आपका प्रमाप विचलन का, ठीक है, फॉर्मूला क्या हो जाएगा, ये जो dx स्क्वायर है इसकी टोटल में आप क्या करोगे, n का डिवाइड कर दोगे, समेशन dx स्क्वायर में हम डिवाइड करेंगे किसका, n का। और यहाँ पे देखो आपने स्क्वायर किया इसलिए लास्ट में फॉर्मूले में क्या करना है, इसका रूट निकाल देंगे, अंडर रूट निकाल देंगे, तो हमारे पास में क्या आ जाएगा, स्टैंडर्ड डेविएशन आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए जो dx स्क्वायर है उसकी टोटल आपके पास में कितनी आ रही है, 288। इस 288 में हम किसका डिवाइड करेंगे, 5 का, और फिर उसका रूट निकालेंगे। तो 288 अपॉन 5 करने पर कितना आया, 57.6 आया, और 57.6 का हमने रूट निकाला, क्या आ गया, 7.65। तो ये आपका क्या है, स्टैंडर्ड डेविएशन है, प्रमाप विचलन है।
दूसरा क्वेश्चन अगर आपका डिस्क्रीट सीरीज में आ जाए, ठीक है, डिस्क्रीट सीरीज में क्या होगा हमारे पास में, x दे रखा होगा और f दे रखा होगा, ठीक है, x दे रखा होता है और f दे रखा होता है, ये दो कॉलम आपको दे रखे होंगे, x और f दे रखा होगा, इसका मतलब वो श्रेणी कौन सी, वो सीरीज कौन सी आपकी डिस्क्रीट सीरीज है, खंडित श्रेणी है। सबसे पहले इसमें हम क्या करेंगे, समांतर माध्य निकालेंगे। देखो लेकिन इसमें क्या होता है कि समांतर माध्य अगर आपका पॉइंट में आ जाएगा दशमलव में, तो आपकी कैलकुलेशन क्या होती है, बहुत हार्ड हो जाएगी। इसलिए हम क्या करते हैं, शॉर्टकट मेथड से मैं आपको बता रहा हूं कि शॉर्टकट मेथड से हम किस तरीके से करेंगे, ठीक है। और शॉर्टकट मेथड का मतलब क्या हो गया, एज्यूम मीन से, ठीक है। यही मेथड आपके लिए अच्छी रहेगी, सिंपल रहेगी, सरल रहेगी। इसमें आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको निकालना पड़ेगा dx, और dx आप कैसे निकालोगे, x माइनस ए करके। A आपको क्या करना है, x में से किसी को भी मान सकते हैं, ठीक है, a जो है वो हम x में से किसी को भी मान सकते हैं, सिक्स को भी मान सकते हैं, eight, nine, ten, eleven, fifteen, sixteen, twenty, ठीक है, आपकी जो इच्छा हो इनमें से किसी को भी मान लेना। मैंने यहाँ पे किसको माना है, सबसे छोटी वैल्यू को माना है, और सबसे छोटी वैल्यू को मानने से क्या होगा, ये जो आपके पास में dx है वो सब क्या होंगे, प्लस में आएंगे, पॉजिटिव वैल्यू आएगी, इसलिए मैंने सबसे छोटी को माना है। बाकी अगर आप चाहें तो यहाँ पे दस को भी मान सकते हो, ठीक है। अगर आप यहाँ पे दस को मानोगे, जैसे इसको अगर a मानोगे तो यहाँ पे आप देखो सबसे पहले सिक्स माइनस टेन करोगे कितना आएगा, माइनस का फोर आएगा। फिर एट माइनस टेन करोगे माइनस का टू आएगा। फिर नाइन माइनस टेन करोगे माइनस का वन आएगा। फिर टेन माइनस टेन करोगे जीरो आएगा। फिर इलेवन माइनस, मतलब एक्स में से माइनस करते जा रहा हूँ, इलेवन में से टेन को माइनस करोगे यहाँ पे प्लस वन आएगा। फिर फिफ्टीन में से टेन को माइनस करोगे फाइव आएगा। फिर सिक्सटीन में से टेन को माइनस करोगे सिक्स आएगा। तो हम ए किसी को भी मान सकते हैं, ठीक है। अगर टेन को मानोगे तो आपके पास में ये वैल्यू आएगी। हमने यहाँ पे सिक्स को मान रखा है, सबसे छोटी को मान लिया, मैंने किसको मान लिया, सिक्स को। तो यहाँ पे सबसे पहले देखो इन सभी एक्स में से आप क्या माइनस करोगे, सब में से सिक्स को माइनस करना है, ठीक है। तो सिक्स में से सिक्स को माइनस किया कितना आ जाएगा आपका जीरो। फिर एट में से सिक्स को माइनस करोगे टू आ जाएगा। फिर नाइन में से सिक्स को माइनस करेंगे थ्री आ जाएगा। टेन में से सिक्स को माइनस करोगे फोर आ जाएगा। इलेवन में से सिक्स को माइनस किया फाइव आ गया। फिफ्टीन में से सिक्स को माइनस किया नाइन आ गया। सिक्सटीन में से सिक्स को माइनस किया टेन आ गया। फिर ट्वेंटी में से सिक्स को माइनस किया फोर्टीन आ गया। और ट्वेंटी फाइव में से सिक्स को माइनस करोगे तो कितना आ जाएगा आपका, नाइनटीन आ जाएगा।
ये आपके पास में क्या आ गया है, dx आ गया है। अब आप क्या करोगे, इनका स्क्वायर कर दोगे, ठीक है। तो ये आपका देखो जीरो का तो जीरो ही रहेगा, दो का स्क्वायर करोगे टू इंटू टू कितना हो जाएगा फोर, थ्री का स्क्वायर मतलब थ्री इंटू थ्री नाइन हो जाएगा, फिर फोर का स्क्वायर मतलब फोर इंटू फोर करोगे सिक्सटीन आ जाएगा, फिर फाइव इंटू फाइव करोगे ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, फिर नाइन इंटू नाइन करोगे एट्टी वन, फिर टेन इंटू टेन करोगे हंड्रेड आ जाएगा, फिर फोर्टीन का स्क्वायर करोगे one ninety six, fourteen into fourteen, और फिर नाइनटीन इंटू नाइनटीन करोगे कितना आ जाएगा थ्री सिक्सटी वन आ जाएगा, ठीक है। तो हमने सबसे पहले dx निकाला है, फिर हम क्या करेंगे इस dx का स्क्वायर कर लेंगे। अब क्या करना है, इन दोनों कॉलम को आपको क्या करना है, f से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। सबसे पहले आप इस f को इस dx से मल्टीप्लाई कर दिए, टू को जीरो से मल्टीप्लाई करोगे जीरो आएगा, फिर इस थ्री को टू से मल्टीप्लाई किया सिक्स आ गया, फिर इस फाइव को आपने थ्री से मल्टीप्लाई किया फिफ्टीन आ गया, फिर इस एट को आपने फोर से मल्टीप्लाई किया थर्टी टू आ गया, फिर टेन को हमने फाइव से मल्टीप्लाई किया फिफ्टी आ गया है, फिर सिक्सटीन को नाइन से मल्टीप्लाई किया वन फोर्टी फोर आ गया है, फिर एट को टेन से मल्टीप्लाई किया एट्टी आ गया, फोर को फोर्टीन से फिफ्टी सिक्स, फिर टू को नाइनटीन से थर्टी एट, ये आप एफ डी एक्स निकाल दोगे। फिर हमको क्या निकालना है, एक और column f into D x square, f को आप मल्टीप्लाई करोगे किसके साथ में, डी एक्स स्क्वायर के साथ में, तो क्या आ जाएगा f into D x square आ जाएगा। तो देखो इन दोनों कॉलम को मल्टीप्लाई करते जाओ आप, टू को मल्टीप्लाई करो जीरो से तो, तो जीरो आएगा, थ्री को मल्टीप्लाई कीजिए फोर के साथ में तो ट्वेल्व आ जाएगा, फिर इस फाइव को मल्टीप्लाई कीजिए नाइन के साथ में फोर्टी फाइव आ जाएगा, फिर एट को मल्टीप्लाई कीजिए सिक्सटीन के साथ में तो आपका आ जाएगा वन ट्वेंटी एट, फिर इस टेन को मल्टीप्लाई कीजिए ट्वेंटी फाइव के साथ में तो टू फिफ्टी आ जाएगा, फिर सिक्सटीन को मल्टीप्लाई कीजिए एट्टी वन के साथ में तो आपका ये आ जाएगा, फिर एट को मल्टीप्लाई कीजिए हंड्रेड के साथ में तो एट हंड्रेड आ जाएगा, फिर फोर को मल्टीप्लाई करेंगे वन नाइन्टी सिक्स के साथ में तो सेवन एट्टी फोर आ जाएगा, और फिर टू को मल्टीप्लाई करेंगे थ्री सिक्सटी वन के साथ में तो कितना आ जाएगा सेवन हंड्रेड ट्वेंटी टू। देखो मल्टीप्लाई करने पर हो सकता है कहीं मिस्टेक हो गई हो, तरीका आपको समझ में आना चाहिए कि किस तरीके से आपको करना है, ठीक है। अब देखो अब हम यहाँ पे फॉर्मूला जो यूज करेंगे, ठीक है, आपका फॉर्मूला क्या बन जाएगा, स्टैंडर्ड डेविएशन का जो फॉर्मूला है वो आपका होगा ये वाला, ठीक है। ये जो sigma f into D x square में आप क्या करोगे, एन का डिवाइड कर दोगे, इसमें से हम माइनस कर देंगे, क्या माइनस कर देंगे, sigma f d x upon n का होल स्क्वायर, ये माइनस कर दोगे और फिर इसका आप क्या करोगे, अंडर रूट लगा दोगे। तो ये हमारा फॉर्मूला आपको यहाँ पे यूज करना पड़ेगा।
ठीक है, इस फॉर्मूले में आप सारी वैल्यू रख दीजिए। एफ डी स्क्वायर की टोटल कितनी है, ये आपकी है फोर जीरो थ्री सेवन, तो ये लिख दिया हमने फोर जीरो थ्री सेवन, अपॉन में आपका कितना आ जाएगा, फिफ्टी एट आ जाएगा, एन है। फिर इस एफ डी एक्स की टोटल कितनी है, ये आपकी है चार सौ इक्कीस, तो यहाँ पे लिख दिया आपने चार सौ इक्कीस बटा फिफ्टी एट और इसका होल स्क्वायर। ठीक है, ये सारी वैल्यू आपको फॉर्मूले में लिखने आने चाहिए। इस एफ डी स्क्वायर की जगह आप लिख दोगे फोर जीरो थ्री सेवन, एन की जगह आप क्या लिख दोगे, एफ की टोटल लिख दोगे फिफ्टी एट। फिर इस एफ डी एक्स की टोटल की जगह आप लिख देंगे फोर ट्वेंटी वन, इस एन की जगह आप क्या लिख दोगे, फिफ्टी एट लिख दोगे। अब इसको आपको सोल्व करना है। फोर जीरो थ्री सेवन में अगर आप फिफ्टी एट का डिवाइड करो कितना आएगा, सिक्सटी नाइन पॉइंट सिक्स जीरो आएगा। फिर फोर ट्वेंटी वन में फिफ्टी एट का डिवाइड करोगे और जो आएगा उसका स्क्वायर करना है, कितना आ जाएगा, फिफ्टी टू पॉइंट सिक्स टू आ जाएगा। अब सिक्सटी नाइन पॉइंट सिक्स जीरो में से फिफ्टी टू पॉइंट सिक्स टू को माइनस करें कितना आ जाएगा, sixteen point nine eight, sixteen point nine eight और इसका आप रूट निकालोगे कितना आएगा, फोर पॉइंट समथिंग आएगा। ठीक है, फोर पॉइंट वन टू के आसपास आएगा। तो ये आपका क्या हो जाएगा, स्टैंडर्ड डेविएशन। तीसरा आपका है, अगर अखंडित श्रेणी में क्वेश्चन आ जाएगा तो उसके लिए भी आपको सेम मेथड अभी जो मैंने बताई है वो ही मेथड आपको यूज करनी होगी। देखिए बस थोड़ा सा अंतर यहाँ पे क्या होगा कि आपके पास में जो क्वेश्चन है उसमें आपके पास में वर्ग अंतराल दे रखे होंगे। क्वेश्चन आपको ये दे रखा होगा इतना सा, ये चीजें ये, ठीक है, तापमान आपको दे रखा है किसमें, वर्ग अंतराल में, और दिनों की संख्या दे रखी है नंबर ऑफ डेज। ये आपका है माइनस फोर्टी से माइनस थर्टी और कितने दिन है, दस दिन ये तापमान रहा है। माइनस थर्टी से माइनस ट्वेंटी के बीच में कितने दिन रहा है, ट्वेंटी एट। फिर माइनस ट्वेंटी से माइनस टेन, थर्टी डेज। इस तरीके से आपको डेटा दे रखे हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, इसमें x निकालना पड़ेगा। x आपका क्या होता है, मिड वैल्यू। तो देखो सबसे पहले माइनस थर्टी और माइनस फोर्टी कितने होते हैं, माइनस के सेवेंटी, उसमें आप दो का डिवाइड कर दीजिए, माइनस थर्टी फाइव ये आपका x आ जाएगा। फिर माइनस थर्टी और माइनस ट्वेंटी कितने होते हैं, माइनस के फिफ्टी, अपॉन टू करोगे तो माइनस के ट्वेंटी फाइव। फिर माइनस के ट्वेंटी और माइनस के टेन कितने होंगे, माइनस के थर्टी, और उसमें दो का डिवाइड करोगे तो माइनस के फिफ्टीन। फिर माइनस का टेन और जीरो कितना होगा, माइनस का टेन ही होगा, उसमें दो का डिवाइड करोगे तो माइनस का फाइव आ जाएगा। फिर जीरो प्लस टेन कितना होगा, टेन, अपॉन टू करोगे तो फाइव आ जाएगा। फिर टेन और ट्वेंटी कितना होता है, थर्टी, थर्टी में टू का डिवाइड करोगे तो फिफ्टीन आ जाएगा। और ट्वेंटी और थर्टी कितना होता है, फिफ्टी, और फिफ्टी में अगर आप टू का डिवाइड करोगे कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। तो ये आप सबसे पहले एक्स निकाल दोगे। अब हमारे पास में एफ है और एक्स है, तो बाकी तरीका आपको क्या करना है, जो पिछले क्वेश्चन में हमने किया था वो ही सेम मेथड यहाँ पे भी आपको अप्लाई करनी है। सबसे पहले आप क्या निकाल दोगे, dx, और dx आपका कैसे आ जाएगा, x माइनस ए करके।
अब देखिए यहाँ पे आप चाहो तो थोड़ा उसको देखो, हमारे पास में नंबर अगर थोड़े बड़े आ रहे हो तो उसको थोड़ा छोटा करने के लिए आप क्या कर सकते हो, देखो dx आप कैसे निकालते हो, dx हम निकालते हैं x माइनस ए करके। अब dx की वैल्यू अगर बड़ी आती है तो हमको छोटा बनाने के लिए अपन क्या कर सकते हैं, इसमें जो एक क्लास इंटरवल है इनके बीच में अंतर कितना है 10 का, तो आप चाहो तो इसमें 10 का डिवाइड कर सकते हैं और लास्ट में जो फॉर्मूला होगा उसमें आप क्या करना, इस 10 से हम मल्टीप्लाई कर देंगे। इसको आप क्या लिखोगे, डी डैश एक्स। ठीक है, देखो dx आप कैसे निकालते हो, dx हमने निकाला था x माइनस ए करके। अगर इसमें हम इंटरवल का डिवाइड कर दें तो हमारे पास में क्या आ जाएगा, d डैश एक्स आ जाएगा। कैलकुलेशन को सिंपल बनाने के लिए हम ऐसा करते हैं, और अगर आप नहीं चाहो ऐसा तो डायरेक्ट आप वैसे ही कर लेना जो हमने पिछले पिछले क्वेश्चन में हमने किया था, आप चाहे तो डायरेक्ट इसी तरीके से कर लेना। ठीक है, लेकिन जब हमारे पास में जो dx है उसमें अगर समान इंटरवल आ जाता है, ठीक है, जैसे देखिए हमारे पास में जो x की वैल्यू है ये हमारे पास में है, तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं इन सब में अंतर कितना है, 10 10 का अंतर है, तो इसलिए हमने क्या किया, यहाँ पे 10 का डिवाइड कर दिया ताकि हमारी कैलकुलेशन क्या हो, सिंपल हो जाए। तो इससे हमारे पास में क्या आएगा, देखो यहाँ पे 0 1 2 3 4 5 आ जाएगा। कैसा आएगा, तो देखिए सबसे पहले आप क्या करोगे, x माइनस ए, ए आपने कितना माना 35, तो सबसे पहले देखो यहाँ पे आपका क्या होगा, माइनस थर्टी फाइव में से आप माइनस करोगे, क्या माइनस करोगे, माइनस के 35, और उसमें आप क्या करोगे, 10 का डिवाइड कर दोगे तो कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो सबसे पहले आपने क्या लिख दिया, जीरो। फिर देखो यहाँ पे x माइनस ए मतलब ये आपका हो जाएगा माइनस का 25 में से आपको माइनस करना है a, a आपने कितना माना है, माइनस का 35, और इसमें किसका डिवाइड करोगे आप, 10 का। तो देखो माइनस के 35 और ये माइनस बाहर कितना हो जाएगा, प्लस का 35, और प्लस के 35 में से अगर आप 25 को माइनस करो कितना बचेगा, प्लस का 10, और प्लस का 10 अपॉन 10 करोगे कितना आ जाएगा, 1 आ जाएगा। तो ये देखिए यहाँ पे कितना आ गया, 1 आ गया है। फिर नेक्स्ट आपको निकालना है, यहाँ पे देखो माइनस फिफ्टीन है, तो ये देखो माइनस फिफ्टीन में से माइनस कर देंगे ए, ए आपने कितना माना है, माइनस का 35, उसमें आप क्या करोगे, 10 का डिवाइड कर दोगे। तो देखो माइनस माइनस तो प्लस का 35 हो जाएगा, प्लस के 35 में से 15 को माइनस करेंगे प्लस का 20, 20 अपॉन 10 करोगे क्या आ जाएगा आपके पास में, 2 आ जाएगा। तो कोई सा भी क्वेश्चन अगर आप करोगे और उसमें अगर आप जो ए है अगर वो सबसे छोटी वैल्यू को मानते हो, ठीक है, सबसे छोटी वैल्यू को अगर आप मानोगे तो हमेशा यहाँ पे आपके पास में डी डैश एक जो आएगा वो कितना आएगा, ऐसे क्रम से आएगा zero one two three four five six, अगर आगे और वैल्यू होती तो कितना आता, 7 8 9, जब इनके बीच में इक्वल डिफरेंस है तब। फिर आप क्या कर देना, ये जो डी एक्स आए उसका स्क्वायर कर देंगे, फिर इसको हम एफ से मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आ जाएगा f into d x, d dash x कह सकते हो। और फिर अगर इस f को अगर हम स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, डी डैश स्क्वायर के साथ में क्या आ जाएगा, लास्ट वाला कॉलम आ जाएगा आपका f into d dash x square. और फिर आपका जो फॉर्मूला होगा, ठीक है, वो फॉर्मूला आपका क्या होगा, ये फॉर्मूला आपको यूज करना पड़ेगा। जो पहले वाला फॉर्मूला आपका इतना सी था, बस यहाँ पे हमने क्या किया था, छोटा बनाने के लिए उसमें टेन का डिवाइड किया था, इसलिए लास्ट में आप क्या करोगे, जिससे भी डिवाइड किया उससे आप क्या करोगे, मल्टीप्लाई कर दोगे। ठीक है, तो वैल्यू रख दीजिए। एफ डी एक्स स्क्वायर कितना है, ये आपका है सिक्स फोर टू सिक्स, ये लिख दिया हमने six four two six upon N कितना है थ्री सिक्सटी फाइव, ये लिख दिया थ्री सिक्सटी फाइव। फिर ब्रैकेट में आपका क्या है सिग्मा एफ डी एक्स, और सिग्मा एफ डी एक्स कितना है चौदह सौ चौंतीस, ये लिख दिया हमने चौदह सौ चौंतीस। एन कितना आपका थ्री सिक्सटी फाइव का होल स्क्वायर, ये लिख दिया हमने। बस इसको आप सोल्व कर लीजिए। सिक्स फोर टू सिक्स में अगर आप थ्री सिक्सटी फाइव का डिवाइड करो कितना आ जाएगा, सेवनटीन पॉइंट सिक्स जीरो आ जाएगा। फिर फोर्टीन थ्री फोर में थ्री सिक्सटी फाइव का डिवाइड करो कितना आएगा थ्री पॉइंट नाइन टू एट, और इसका फिर आप स्क्वायर करोगे, ठीक है, स्क्वायर करने पर कितना जाएगा आपका फिफ्टीन पॉइंट फोर टू। फिर सेवनटीन पॉइंट सिक्स जीरो में से फिफ्टीन पॉइंट टू फोर को माइनस कर देना, जो आएगा उसका अंडर रूट कितना आएगा टू पॉइंट वन एट आएगा, इसका अंडर रूट निकालो कितना आ जाएगा वन पॉइंट सेवन सिक्स फोर आ जाएगा। और ये जो टेन है, ठीक है, ये आपका टेन अंडर रूट में नहीं है, मतलब लास्ट में आपको क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पे वन पॉइंट फोर सिक्स, यहाँ पे आपका इंटू टेन भी लिखना है साथ में, इंटू टेन, और इंटू टेन करने पर कितना आ जाएगा फोर्टीन पॉइंट सेवन सिक्स फोर, ये आपका क्या होगा, प्रमाप विचलन होगा। अब देखिए यहाँ पे अगर हम चाहें तो समांतर माध्य निकाल सकते हैं, उसके लिए आपको एफ एक्स की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। एक्स बार के लिए एक और फॉर्मूला भी आप याद कर सकते हो। एक्स बार का आपका फॉर्मूला क्या होता है, A plus sigma F D X upon N. इस ये लोग आपका शॉर्टकट मेथड में होता है। और अगर आप स्टेप डेविएशन यूज करते हो, जैसे कि यहाँ पे आपने टेन का डिवाइड किया था, तो यहाँ पे आपका आ जाएगा F D dash X into आप लास्ट में क्या कर दोगे, आई से, ठीक है। इससे भी हम क्या कर सकते हैं, समांतर माध्य निकाल सकते हैं, ठीक है। ये अगर आप चाहें तो ये भी आप याद रख सकते हैं, नहीं तो फिर आप उसी तरीके का यूज कर लेना। एक्स बार निकालने के लिए आप क्या करना, एफ एक्स निकाल देना, एफ एक्स की टोटल में एन की टोटल का डिवाइड कर देना। तो यहां तक हमारे तीन टॉपिक हो चुके हैं, चतुर्थक विचलन, माध्य विचलन और प्रमाप विचलन। अगर आपको विस्तार रेंज के बारे में अगर पूछा जाए, ठीक है, रेंज, तो रेंज हम कैसे निकालते हैं, हाईएस्ट वैल्यू में से लोवेस्ट वैल्यू को माइनस कर देते हैं। अगर आपके पास में ये क्वेश्चन आ जाए, इसमें सबसे बड़ी वैल्यू कितनी है 170, और सबसे छोटी कितनी है? 138। तो रेंज आपका क्या हो जाएगा? 170 में से 138 को माइनस कर देना। ठीक है, इससे हमारे पास में क्या आ जाएगा? विस्तार आ जाएगा, रेंज आ जाएगा। 170 माइनस 138 तो कितना आ जाएगा आपका? 32 आना चाहिए। ठीक है, 32 आपका क्या हो जाएगा? रेंज हो जाएगी। अगर इसका गुणांक पूछा जाए, कोफिशिएंट ऑफ रेंज, विस्तार गुणांक, तो उसका फॉर्मूला क्या होता है? H minus L upon H plus L. तो ये कितना हो जाएगा देखो, 170 माइनस 138 अपॉन 170 प्लस 138। इसको आप सोल्व कर लीजिएगा। ठीक है, 170 में से अगर आप 138 को माइनस करोगे कितना आएगा? 32 अपॉन में आप डिवाइड कर दोगे कितना? 308 का। ठीक है, जो भी प्लस करने पर आप कैलकुलेशन करके देख लेना, 170 प्लस 130 करोगे कितना आ जाएगा? 308। तो 32 में आप 308 का डिवाइड कर देना। और मैंने बताया गुणांक जो होता है हमेशा कितना आता है? एक या एक से कम आएगा। ठीक है, जीरो पॉइंट समथिंग कुछ आएगा, जो भी आता है आपका डिवाइड करने पर 0.1 के आसपास आना चाहिए। ठीक है, 0.1 आपका क्या हो जाएगा? गुणांक हो जाएगा। अगर आपका क्वेश्चन खंडित श्रेणी में है, डिस्क्रीट सीरीज में है, तो इसमें भी आपका फॉर्मूला रेंज का क्या होगा? एच माइनस एल होगा। सबसे बड़ी वैल्यू देखिए एक्स में आपकी कितनी है? 25 है, तो 25 माइनस सबसे छोटी वैल्यू कितनी है? 6, तो 25 में से 6 को माइनस कर देना 19, ये आपकी क्या है? रेंज। ठीक है, विस्तार है। और विस्तार गुणांक अगर पूछा जाए तो गुणांक का फॉर्मूला आपका वही होगा, h minus L upon h plus L, 25 minus छः अपॉन पच्चीस प्लस छः। इसको आप सोल्व कर लीजिएगा, हमारे पास में क्या आ जाएगा? विस्तार गुणांक आ जाएगा। अगर क्वेश्चन आपका अखंडित श्रेणी में होता है, कंटिन्यूस सीरीज में होता है, तो भी फॉर्मूला वही रहेगा, आर इक्वल टू आपका क्या होगा? H minus L. Highest value कितनी है? 70, लोवेस्ट वैल्यू कितनी है? 10। फ्रीक्वेंसी नहीं देखनी यहाँ पे, बस आपको वैल्यू देखनी है। 70 में से 10 को माइनस कर दोगे 60 आपका क्या हो जाएगा? रेंज आ जाएगा। और अगर आपको विस्तार गुणांक पूछा जाता है तो गुणांक का फॉर्मूला क्या होता है? वही रहेगा सेम, क्या होगा? H minus L upon H plus L. ठीक है, इससे आपके पास में आ जाएगा कोफिशिएंट, तो ये हो जाएगा आपका 70 minus ten upon seventy plus ten. इसको आप सोल्व कर लीजिएगा, 60 अपॉन 80। ठीक है, जो भी आएगा वो आपका विस्तार गुणांक हो जाएगा। अब देखिए इसके साथ साथ में हमने जो प्रमाप विचलन पढ़ा था, तो प्रमाप विचलन से हम क्या कर सकते हैं? दो श्रेणियों की तुलना नहीं करते हैं। तो दो श्रेणियों की तुलना करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? इसका गुणांक निकालना पड़ेगा। और प्रमाप विचलन गुणांक अगर निकालना है, कोफिशिएंट ऑफ Standard Deviation, तो कैसे निकालोगे?
जो आपने स्टैंडर्ड डेविएशन निकाला है उसमें आप समांतर माध्य मीन का क्या करोगे, डिवाइड। तो देखो इस क्वेश्चन को आपने किया था उसमें आपका क्या हो जाएगा, कोफिशिएंट क्या हो जाएगा, 7.65 में 19 का डिवाइड कर देना, क्या आ जाएगा आपके पास में, प्रमाप विचलन का गुणांक आ जाएगा। ठीक है, मतलब जो भी क्वेश्चन आपने किए हैं, जो प्रमाप विचलन निकाला है उसमें समांतर माध्य का डिवाइड करोगे तो क्या आ जाएगा आपके पास में, उसका गुणांक आ जाएगा। और उसको प्रतिशत में अगर बदलोगे तो उसको हम क्या कहते हैं, कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन। ठीक है, जिसको हिंदी में हम क्या कहते हैं, विचरण गुणांक। ठीक है, हिंदी में हम क्या कहेंगे, विचरण गुणांक। क्या फॉर्मूला बन जाएगा, जो आपने स्टैंडर्ड डेविएशन निकाला है प्रमाप विचलन, उसमें आप समांतर माध्य का डिवाइड कीजिए और उसको 100 से मल्टीप्लाई कर दीजिए। प्रतिशत में अगर उसको बदलते हैं उसको हम क्या कहते हैं, कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन कहते हैं, विचरण गुणांक, दो श्रेणियों की तुलना करने के लिए। ठीक है, कभी-कभी जैसे क्वेश्चन में अगर आ जाए दो हमको कुछ डेटा दे रखे, पूछे कि किसमें संगतता अधिक है, संगतता कंसिस्टेंसी किसमें ज्यादा है, स्थिरता किसमें ज्यादा है, अगर ये पूछा जाए तो वहां पे आपको क्या निकालना पड़ेगा, कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन निकालना पड़ेगा। और जिसमें सीवी की वैल्यू कम होगी वहां पे ये जो स्थिरता है, संगतता है, वो क्या होगी, ज्यादा होगी। समंकों में बिखराव ज्यादा कहाँ पे होगा, जहां पे इस सीवी की वैल्यू क्या होगी, ज्यादा होगी। कैसे होगी, इस क्वेश्चन के माध्यम से हम समझते हैं। जैसे देखिए हमारे पास में क्वेश्चन है, एक फुटबॉल सत्र में दो टीमें हैं, कौन कौन सी हैं, एक तो ए टीम है और एक बी टीम है। उनके द्वारा विभिन्न मैचों में किए गए गोल निम्न प्रकार से हैं। ज्ञात कीजिए कि कौन सी टीम का खेल अधिक संगत माना जाता है, कौन सी टीम जो है उसका खेल ज्यादा, उसमें कंसिस्टेंसी है, वो आपको कैलकुलेट करना है। तो अब यहाँ पे आपके पास में कुछ भी लिखा हुआ नहीं है कि Mean Deviation निकालना है, स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है। तो अब आपको यहाँ पे पता पड़ना चाहिए कि यहाँ पे हमको पूछा हुआ है कि कौन सी टीम का जो खेल है वो अधिक संगत पूछा हुआ है। ठीक है, किसमें कंसिस्टेंसी ज्यादा है ये पूछा हुआ है। और कंसिस्टेंसी अगर पूछा जाए इसका मतलब आपको क्या निकालना है, स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है, प्रमाप विचलन आपको निकालना पड़ेगा। ठीक है, उसके लिए आपको कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन निकालना पड़ेगा और उसमें आपको किसकी जरूरत पड़ेगी, एक तो प्रमाप विचलन की जरूरत पड़ेगी, एक आपको जरूरत पड़ेगी मीन की। इसमें डिवाइड करके फिर आप क्या करोगे, इसको 100 से मल्टीप्लाई कर देना। फिर रिजल्ट कैसे निकालोगे कि कौन सी टीम का खेल अधिक संगत होगा, किसमें कंसिस्टेंसी ज्यादा होगी, जिसमें सीवी की वैल्यू कम आएगी। जैसे फॉर एग्जांपल आप मान लीजिए कि ए का आपने निकाला, बी का भी निकाला, दोनों टीमों का। ए का जो आपका सीवी है विचरण गुणांक वो कितना आया, माना कि 65% आया है, और बी का कितना आया है 132%। अब आपका रिजल्ट इसमें क्या पूछा होता कि कौन सी टीम का खेल अधिक संगत है, मतलब कंसिस्टेंसी किसमें ज्यादा है, तो जिसमें सीवी की वैल्यू कम है। दोनों में से देखिए किसमें कम है, इस ए टीम में कम है।
तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, ए टीम का खेल अधिक संगत है। आप कैसे निकालोगे, देखो ये तो मैंने आपको एग्जांपल ऐसे लिख के बताया है, ठीक है। इसको पूरा सोल्व कैसे करोगे वो देखिए आप। तो हमारे पास में डेटा दे रखे हैं, ठीक है, ये गोल की संख्या दे रखी है 0 1 2 3 4 और ए टीम के द्वारा कितने गोल किए गए हैं 27 9 8 5 4 ये हमको दे रखे हैं, और 17 9 6 ये आपको दे रखे हैं। मतलब ये आपके पास में एक तरह से फ्रीक्वेंसी दे रखी है, ठीक है। ये हमारे पास में बी टीम की फ्रीक्वेंसी है, ये ए टीम की फ्रीक्वेंसी होगी, और ये 0 1 2 3 आपके लिए क्या होगा, एक्स होगा। अब देखिए यहाँ पे हमको दोनों टीमों के लिए अलग अलग क्या करना पड़ेगा, प्रमाप विचलन निकालना पड़ेगा, स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना पड़ेगा, ए टीम का भी निकालना पड़ेगा और बी टीम के लिए भी निकालना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि ए टीम के लिए आप कैसे करोगे, मतलब ये आपके लिए क्या एक तरह से इंडिविजुअल सीरीज मान के करना है आपको। तो ये देखिए गोल की जो संख्या दे रखी है वो आपके पास में क्या होगा, एक्स होगा। एक्स आपके पास में क्या है, 0 1 2 3 4। और ए टीम में मैचों की जो संख्या है, नंबर ऑफ मैचेस आपको जो दे रखा था क्वेश्चन में 27 9 8 5 4, ये आपके लिए क्या हो जाएगा, एफ हो जाएगा। अब बाकी तरीका मैंने जो पहले आपको सिखाया है उसी तरीके से आपको क्या करना है, निकालना है। अब देखो ये जो बता रखा जरूरी नहीं कि आप इसी तरीके से यूज करो, ठीक है, ऐसा करना कोई जरूरी नहीं है। सबसे पहले देखो आपको एक्स बार की जरूरत पड़ेगी, तो एक्स बार आप कैसे निकालोगे, sigma F X upon N करके, मतलब इस कॉलम को इस कॉलम से मल्टीप्लाई कर देना, क्या आ जाएगा आपके पास में, एफ एक्स आ जाएगा। फिर इस एफ एक्स की जो जोड़ आएगी उसमें आप 53 का डिवाइड कर देना, क्या आ जाएगा आपके पास में, एक्स बार आ जाएगा। तो सबसे पहले आप समांतर माध्य निकालोगे। दूसरा आप क्या निकालोगे, डी एक्स। और डी एक्स आप कैसे निकालते हो वो मैंने सिखाया था आपको, कैसे निकालते हैं, एक्स माइनस ए करके। ए इस एक्स में से आप किसी को भी मान सकते हो, 0 1 2 3 4 5, जिसको आप मानना चाहें मान सकते हैं। यहाँ पे जैसे एक को मान रखा, एक को मान के आप करोगे तो ये आपका कॉलम बनेगा डी एक्स, ठीक है। 0 में से एक को माइनस किया माइनस एक आया, एक में से एक को माइनस किया 0 आ गया, दो में से एक को माइनस किया एक आ गया, तीन में से एक को माइनस करोगे दो आ जाएगा, चार में से एक को माइनस करोगे तीन आ जाएगा। ये आपके पास में क्या आ जाएगा, डी एक्स आ जाएगा। फिर आप क्या कर दोगे, इस डी एक्स का स्क्वायर कर देना, ठीक है। देखो यहाँ पे मेथड थोड़े अलग बता रखी, मैंने आपको अलग बताई है। तो आप क्या कर देना, यहाँ पे आप क्या कर देना, डी एक्स का स्क्वायर कर देना, मतलब यहाँ पे माइनस वन का स्क्वायर करोगे तो क्या आ जाएगा, प्लस वन आ जाएगा। फिर जीरो का स्क्वायर तो जीरो ही रहेगा, वन का स्क्वायर करोगे वन आएगा, दो का स्क्वायर करोगे चार आ जाएगा, और तीन का स्क्वायर करोगे तो नौ आ जाएगा। फिर आप क्या करोगे, इस एफ को डी एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर देना। एफ आपका कहाँ पे, ये रहा, ठीक है। तो एफ आपका है ये इसको आप इस डी एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दो। सबसे पहले देखिए 27 को अगर आप 1 से मल्टीप्लाई करोगे तो 27 आएगा। फिर इस 9 को अगर आप 0 से मल्टीप्लाई करोगे तो 0 आएगा। फिर इस 8 को आप 1 से मल्टीप्लाई करोगे 8 आएगा। फिर इस 5 को आप 4 से मल्टीप्लाई करोगे 20 आएगा। फिर 4 को आप इस 9 से मल्टीप्लाई करोगे 36 आ जाएगा। फिर इसकी आप टोटल कर लीजिए, टोटल कितनी आ रही है 91 और एन की टोटल कितनी है आपकी 53। फिर आप फॉर्मूले में वैल्यू रख दीजिए और अच्छा इस एफ डी एक्स की भी जरूरत पड़ेगी तो आप एफ डी एक्स भी निकाल देना। इन दोनों कॉलम को गुणा करके हम क्या करेंगे, एफ डी एक्स भी निकाल देंगे। ठीक है, एफ डी एक्स की टोटल कितनी है आपकी 3 आ रही है। फिर आप फॉर्मूले में वैल्यू रख देना। ठीक है, तो ये देखो एक्स बार का यहाँ पे फॉर्मूला अलग बता रखा, मैंने आपको एफ एक्स वाला बताया है। अब प्रमाप विचलन के लिए आपको ये फॉर्मूला था, इसमें आप वैल्यू रखोगे कितना आ जाएगा 1.3091। ये आपका एक टीम का आया है, ठीक है, ए टीम का। इसी तरीके से हम क्या करेंगे, बी टीम के लिए भी निकाल देंगे। तो बी टीम के लिए भी एक्स तो आपका वही होगा, ठीक है, एक्स आपका शुरू शुरू का कॉलम क्या दे रखा था 0 1 2 3 4, ये आपका क्या होगा, एक्स होगा। फिर फ्रीक्वेंसी आपको दे रखी थी, कितनी दे रखी थी बी टीम के लिए, 17 गोल हैं, ठीक है, मैचों की संख्या 17 है, 9 है, 6 है, 5 है और 3 है आपके पास में। फिर बाकी तरीका आप उसी तरीके से क्या करोगे, इसमें भी प्रमाप विचलन निकाल दोगे। समांतर माध्य निकालना होगा तो इस x को f से साथ मल्टीप्लाई कर देना, एफ एक्स आ जाएगा। फिर एफ एक्स की जो एफ एक्स की जो टोटल आएगी उसमें इस f की टोटल 40 का डिवाइड कर देना, क्या आ जाएगा आपके पास में, एक्स बार आ जाएगा। ठीक है, इसको आप पूरा करके देखना। फिर जो मैंने आपको तरीका ऊपर बताया उसी तरीके से आप क्या करना है, इसमें भी आपको स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है। ठीक है, ए टीम का अलग निकाल दो, बी टीम का अलग निकाल दो। अब लास्ट में आपको क्या करना है, वो आपको फॉर्मूले में वैल्यू रखनी होगी। ठीक है, फॉर्मूले में वैल्यू रखोगे आप तो देखो ए टीम के लिए आप देखोगे तो ए टीम का जो प्रमाप विचलन है वो कितना आया है 1.3091 और उसका एक्स बार कितना आया है 1.05। ठीक है, इसको 100 से मल्टीप्लाई कर दो, कितना आ गया है आपका 123.897। इसी तरीके से बी टीम के लिए आप निकालोगे तो ये कितना आ रहा है 108.975 आया है। अब मैंने बताया कि दोनों में से किसका कम आया है, बी टीम का देखो 108 ही आया है, जबकि ए का 123 आ रहा है। इसका मतलब बी खेल का जो, बी टीम का जो खेल है वो ज्यादा संगत है, उसमें ज्यादा कंसिस्टेंसी होगी। इसी तरीके से देखिए एक क्वेश्चन आपको एक और दे रखा है कि निम्न दो श्रेणियों के प्रमाप विचलन आपको ज्ञात करने हैं। दो श्रेणियां दे रखी है, मतलब ये आपकी एक सीरीज ये हो गई ए सीरीज, ये आपकी बी सीरीज हो गई है। इसका मतलब देखो इसमें आपको क्या करना है, पहली वाली जो सीरीज है इसमें आपको स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है। प्रमाप विचलन कैसे निकालोगे, जो व्यक्तिगत श्रेणी मतलब यहाँ पे आपको केवल एक्स दे रखा है तो आप क्या करोगे, डी एक्स निकाल दोगे। ठीक है, और डी एक्स कैसे निकालते हैं, एक्स माइनस ए करके निकाल सकते हो।
फिर इसका आप स्क्वायर कर देना, क्या आ जाएगा, डी एक्स स्क्वायर आ जाएगा। और फिर प्रमाप विचलन का आपका फॉर्मूला क्या बन जाएगा, अंडर रूट में sigma D x square upon N minus sigma D x upon N का होल स्क्वायर करके हम क्या करेंगे, इसको सोल्व कर लेना। इससे आपके पास में क्या होगा, प्रमाप विचलन आ जाएगा। किसका आ जाएगा, ए सीरीज का आ जाएगा। इसी तरीके से सेम तरीके से आप क्या करोगे, बी सीरीज का भी हम क्या करेंगे, प्रमाप विचलन निकाल देंगे, समांतर माध्य निकाल देंगे, ठीक है। समांतर माध्य कैसे निकालते हैं, इस एक्स की टोटल करके कितने हैं ये टेन, टेन का आप क्या करोगे, डिवाइड कर दोगे, एक्स का समांतर माध्य आ जाएगा। वाई श्रेणी का भी हम क्या करेंगे, समांतर माध्य निकाल देंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए अलग तरीके से निकाल रखा है, आप किसी भी तरीके से निकालो आंसर क्या आएगा आपका, सेम आएगा। तो देखो एक्स जो ए श्रेणी है उसका समांतर माध्य आपके पास में कितना आया, 260.1, और बी श्रेणी का जो समांतर माध्य वो कितना आया, 105.9। फिर हमने प्रमाप विचलन निकाला है, तो प्रमाप विचलन इसका कितना आ रहा है, 51.6 आया है, 14.96 इसका आया है। अब हमको क्या निकालना था यहाँ पे, प्रमाप विचलन का गुणांक। तो गुणांक हम कैसे निकालते हैं, जो हमारा प्रमाप विचलन है उसमें आप क्या करोगे, समांतर माध्य का डिवाइड कर दोगे। तो ये देखिए आपका 51.6, इसमें आप क्या करोगे, 260 का डिवाइड कर देना, कितना आ जाएगा, 1.918 आ गया। और इसमें आप क्या करोगे, 14.96 में 105.9 का डिवाइड कर देना, कितना आ जाएगा, 0.141 आ गया। अब देखिए इसमें क्या पूछा हुआ है, अगर पूछा हुआ था कंसिस्टेंसी किसमें ज्यादा है, ठीक है, इसके लिए आप क्या करना, देखो इसको 100 से अगर मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये आपका कितना आ जाएगा, 100 से मल्टीप्लाई करने पर ये आ जाएगा आपका 19.8% और ये आपका आ जाएगा 14.1%। अब कंसिस्टेंसी अगर पूछी होती संगतता किसमें ज्यादा होती, बी में। लेकिन यहाँ पे क्या पूछा आपको, विचरणशीलता, बिखराव किसमें ज्यादा है, तो जिसमें सीवी की वैल्यू ज्यादा होती है, ये वैल्यू ज्यादा है, मतलब इसमें विचरणशीलता क्या है, बिखराव क्या है, ज्यादा है, ठीक है। यहाँ पे आपको पूछा हुआ था, क्या पूछा था, तो किस श्रेणी में विचरण अधिक है। अगर ये पूछा जाए विचरण अधिक किसमें है, विचरण का मतलब बिखराव, ठीक है, वो ज्यादा किसमें होगा, जिसमें आपका गुणांक ज्यादा आएगा। अब देखिए इसके अलावा कुछ बुक के क्वेश्चन हैं, वो अगर आप करना चाहो तो यहाँ पे इसको वीडियो का आप रोक लेना एक बार, उसके हिसाब से आप कर लेना, ठीक है। यहाँ पे आपको केंद्रीय मांग दे रखा है, सेंटर वैल्यू जब दे रखी होती है तो यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, वर्ग अंतराल यहाँ पे निकालना पड़ेगा, ठीक है। वर्ग अंतराल क्योंकि चतुर्थक विचलन है तो वर्ग अंतराल निकालोगे, ठीक है। और वर्ग अंतराल कैसे निकालते हैं उसको मैं आपको अलग वीडियो में बताऊंगा। तो वर्ग अंतराल निकाल के फिर आप Q1 निकाल देना, Q3 निकाल देना और फिर फॉर्मूले में हम क्या करेंगे, वैल्यू रख देंगे, ठीक है। ये आपके पास वर्ग अंतराल आ जाएगा इस तरीके से। फिर Q1 और Q3 निकालने का जो तरीका है वो हम पढ़ चुके हैं पहले, उस तरीके से ही करना है आपको, ठीक है। Q1 आ जाएगा, Q3 आ जाएगा और फिर जो क्वार्टल डेविएशन है उसका फॉर्मूला आपका क्या हो जाएगा, Q3 minus Q1 upon क्या कर दोगे, 2 कर दोगे, तो हमारे पास में चतुर्थक विचलन आ जाएगा।
ठीक है, इसमें पूछा हुआ जैसे कि समांतर माध्य और मध्यिका, इन दोनों की सहायता से आपको क्या करना है, माध्य विचलन निकालना है। तो देखो यहाँ पे से अधिक में दे रखा है, तो से अधिक में दे रखा है मतलब पाँच से अधिक, पंद्रह से अधिक, पच्चीस से अधिक। तो यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, एक बार वर्ग बनाने पड़ेंगे। ठीक है, वर्ग क्या बनेगा आपका, पाँच से पंद्रह, पंद्रह से पच्चीस, पच्चीस से पैंतीस, लास्ट में क्या लिखा हुआ है, एट्टी फाइव से अधिक का मतलब क्या हो जाएगा, एट्टी फाइव से नाइन्टी फाइव। और यहाँ से आप फ्रीक्वेंसी को माइनस करते जाओगे, हंड्रेड में से नाइन्टी सेवन को माइनस करना है, फिर नाइन्टी सेवन में से एट्टी नाइन, एट्टी नाइन में से सेवेंटी फोर, इस तरीके से आपके पास में क्या होगा, नया सारणी बन जाएगी इस तरीके से। तो ये आपको अलग से मैं आपको बताऊंगा कि लेस देन, मोर देन, ठीक है, अगर सेंटर वैल्यू दे रखी हो तो उनको चेंज किस तरीके से करेंगे वो आपको आना चाहिए। ठीक है, वो आपका किसी में भी आ सकता है, बाकी तरीका जो है आपका वो सेम रहता है। तो ये आपने देखो वर्ग अंतराल बना लिए हैं, मध्य बिंदु आपने इसका निकाल दिया है, फ्रीक्वेंसी आपने दे रखी थी क्वेश्चन में। ठीक है, फिर आप सीएफ निकाल दोगे, सबसे पहले ये आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा। ठीक है, और फिर बाकी तरीका तो हमने पहले पढ़ रखा है, वही तरीका आपको यहाँ पे अप्लाई करना होगा। फिर मध्यिका निकाल देना और मध्यिका वाला तरीके से हम क्या करेंगे, Mean Deviation कैलकुलेट कर लेंगे। ठीक है, इसमें दोनों विधियों से पूछा हुआ है, समांतर माध्य से भी पूछा हुआ है, मध्यिका से भी पूछा हुआ है। ठीक है, ये तो मैंने आपको अभी बताया है। ये आपको प्रमाप विचलन उसका गुणांक ज्ञात कीजिए। ठीक है, डायरेक्ट मेथड है, डायरेक्ट मेथड का मतलब समांतर माध्य की सहायता से ज्ञात करना है, लेकिन मैंने आपको बताया था कि समांतर माध्य अगर दशमलव में आ जाए, पॉइंट में अगर आ जाता है तो फिर आपको इससे नहीं करना, नहीं तो उससे क्या होगा, कैलकुलेशन हार्ड हो जाती है। इसलिए आप क्या करोगे, d x equal to x minus a करोगे, फिर इसका आप स्क्वायर कर दोगे डी एक्स स्क्वायर, और फिर हम क्या करेंगे, फॉर्मूला यूज कर लेंगे। और हमारा फॉर्मूला क्या यूज करना है, sigma d x square upon n minus sigma d x upon n का होल स्क्वायर, और फिर इसका क्या करोगे, अंडर रूट लगा दोगे। ठीक है, किसमें आपका इंडिविजुअल सीरीज में, व्यक्तिगत श्रेणी में, और अगर खंडित श्रेणी होगी तो आपका जो फॉर्मूला है इसमें यहाँ पे आप क्या लग जाएगा, केवल एफ और एक्स्ट्रा आ जाएगा। ठीक है, F into D x square और यहाँ पे आ जाएगा एफ इंटू डी एक्स का होल स्क्वायर। यहाँ पे आपका फॉर्मूला इतना सा चेंज हो जाता है। ठीक है, आप क्वेश्चन करते जाओगे तो फॉर्मूला आपको अलग से याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, ये वाला क्वेश्चन है, इसको भी हमने कर लिया था प्रमाप विचलन में। ठीक है, किस तरीके से ज्ञात करना है वो आप यहाँ पे देख सकते हो। ठीक है, इसको आप रोक के देख लेना, ये आप फॉर्मूला यूज करोगे। ठीक है, ये वाला भी हमने कर लिया है, इसको मैंने आपको सिखा दिया किस तरीके से करना है। ठीक है, अब मैंने जो तरीके बताए हैं उसी तरीके से आप इन क्वेश्चंस को सोल्व करने का प्रयास करना।
अब ये अगर आप क्लियर कर लोगे दोनों जो वीडियो हमारे हैं, केंद्रीय प्रवृत्ति के माप, मीन, मोड, मीडियन और अपकिरण के जो माप हमने पढ़े हैं, स्टैंडर्ड डेविएशन, ठीक है। तो बाद में अगला जो टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं विषमता, स्क्यूनेस, उसमें इनकी जरूरत पड़ेगी, ठीक है। स्क्यूनेस में हम दो मेथड पढ़ेंगे, एक तो है आपकी कार्ल पियर्सन की, और कार्ल पियर्सन का जो विषमता गुणांक है, कोफिशिएंट ऑफ स्क्यूनेस, उसमें आपको देखो किस किस की जरूरत पड़ेगी। उसमें आपको एक तो जरूरत पड़ेगी एक्स बार की, एक आपको पड़ेगी मोड की, एक पड़ेगी आपको मीडियन की, तीनों की जरूरत पड़ेगी, और एक आपको स्टैंडर्ड डेविएशन की जरूरत पड़ेगी। मीन, मोड, मीडियन और स्टैंडर्ड डेविएशन, ये अगर आपने पढ़ रखा है तो कार्ल पियर्सन का जो विषमता गुणांक है, कोफिशिएंट ऑफ स्क्यूनेस है, वो आपके लिए इजी रहेगा, सिंपल रहेगा, ठीक है। दूसरा बाउले का जब आप पढ़ोगे, ठीक है, तो बाउले में आपको मीडियन की जरूरत पड़ेगी एक तो, एक आपको Q1 की जरूरत पड़ेगी और एक आपको Q3 की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। बाउले का जो कोफिशिएंट ऑफ स्क्यूनेस है बाउले का, ठीक है, बाउले का जो विषमता गुणांक है उसमें आपको मी, मीडियन, Q1 और Q3, तो ये आप एक बार कंप्लीट कर लेना, तो आपको अगला जो टॉपिक हम पढ़ेंगे वो आपके लिए इजी रहेगा।